हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए सेशन में। इस क्लास के अंदर हम लोग Percentage के पूरा का पूरा Percentage को डिस्कस करेंगे, जो आपके पेपर में 2000 इससे पहले वाले जो जीडी के पेपर में आए हैं वो सभी सवालों को डिस्कस करेंगे। जीरो से लेकर जीरो से लेकर हाई लेवल को टच करने की कोशिश है इस क्लास के अंदर में। और ये सिर्फ एक क्लास करके आप अगर पेपर में बैठ जाते हैं तो पक्का है कि आपका सवाल मिस नहीं होना चाहिए जीडी के अंदर, ठीक है भाई। उस लेवल का मतलब कराने की कोशिश है मेरा। और इससे पहले हमको आपको चार चैप्टर करा चुके हैं, क्योंकि हम लोग बारी बारी से हर एक चैप्टर को कर रहे थे, लेकिन बीच में हेल्थ इश्यूज की वजह से मैं क्लास में नहीं रह पाया, मतलब उसको रेगुलर नहीं कर पाए। अब आने वाले टाइम में कुछ इस प्रकार से है भाई, अगर आपका एग्जाम यहाँ पर हमारा शुरू होता है तो इस प्रकार से हम इस चैप्टर को निपटा रहे होंगे, जो कि इंपॉर्टेंट है। और यही सब पूछे, जितने भी सवाल पूछे इन, इन चैप्टर के अंदर में आपको कराऊंगा। और आज का चैप्टर हमारा रहने वाला है Percentage, और Percentage में क्या पढ़ेंगे भाई सबसे पहले उसको देख लीजिए, ठीक है। सबसे पहले Percentage के ऊपर बात करेंगे, बेसिक Percentage, बाकी सबको अभी को पता होगा कि बेसिक Percentage क्या है। और उसके बाद क्या है, Percentage से फ्रैक्शन कैसे हम चीजों को बदलते हैं, उसके बाद फ्रैक्शन से Percentage को ओर जाएंगे तो ये क्या सिस्टम बनेगा उसको देखेंगे। उसके बाद हम पॉपुलेशन के क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है। एक बात बता देना चाहूंगा कि मेरा भाई देखिए बेसिक Percentage और ये जो तीन चीजें हैं, पहले इस तीन चीजों का थोड़ा सा बेसिक देखेंगे। और इसमें लगभग फोर्टी से प्लस सवाल पूछे गए हैं बेसिक Percentage पर अलग अलग टाइप से, तो उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब आगे देखिए इलेक्शन के ऊपर में जाएंगे, उसके बाद इनकम सेविंग एक्सपेंडिचर, उसके बाद देखिए स्पेशल केस होता है मेरे भाई एक्स स्क्वायर बटे हंड्रेड, ये तब लग जाता है जब कहता है कि आपके वेतन में पंद्रह परसेंट का वृद्धि किया गया और फिर पंद्रह परसेंट का कमी कर दिया, तो ये एक स्पेशल सा फॉर्मूला होता है, फिर हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उसके बाद सक्सेसिव और एक दो टाइप है उसको भी डिस्कस कर देंगे। अब पूरे का पूरे <laughs> लगभग इस क्लास के अंदर आपको एक सौ पचास से ज्यादा सवाल कराएंगे, उसमें से कुछ आपको सेल्फ प्रैक्टिस के लिए देना चाहिए, ठीक है। तो आज ये भाई सबसे पहले क्लास को शुरू करते हैं। क्लास हमारा शुरू होगा कहां से मेरा भाई, सबसे पहले हम यहां से शुरू करेंगे, यहां से नहीं करते हैं क्लास, क्लास को शुरू करते हैं हम पहले सबसे पहले यहां से, ठीक है। ये क्वेश्चन का पार्ट है तो इसको थोड़ा सा हम आगे करते हैं मेरा भाई। देखिए सबसे पहले बेसिक Percentage पर थोड़ा सा चर्चा करते हैं भाई। मेरा बेसिक Percentage का मतलब क्या होता है, बेसिक Percentage मतलब ये आपको आना चाहिए कि दस परसेंट बराबर क्या कुछ सिस्टम बैठता है। देखिए भाई सबसे पहले अगर कहीं पे ऐसे लिख दिया जाए कि एक्स प्रतिशत या एक्स प्रतिशत छोड़िए, एक्स को लेते लेते दिमाग खराब होता है, एक काम करते हैं ए परसेंट मानते हैं कि ए प्रतिशत कहीं लिखा जाए तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ए Percentage का मतलब है में होता है बटा सौ, यही सिस्टम है और कोई नया बात नहीं है मेरा भाई, ठीक है। ए प्रतिशत का मतलब ए बटा सौ, प्रतिशत का मतलब आप सिर्फ ये जान लीजिए कि कहीं भी अगर परसेंट दिखे तो हम बटा में सौ करेंगे। कितना करेंगे मेरा भाई, बटा में सौ। इसका भी दो कंडीशन है जो आपको यहां पर बात कर रहे थे हम कि <coughs> कि Percentage से फ्रैक्शन की ओर जाएंगे तब क्या कुछ व्यवस्था बैठता है, तो उसको समझते हैं। देखिए कहीं कबार आपने इस प्रकार से देखा होगा मेरे भाई कि कहीं पर लिख देता है कि दस परसेंट, दस परसेंट है, ठीक है। तो इसको कभी कभार हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि एक बटा दस होता है। तो ये कैसे हो गया मेरा भाई, तो ये जो हुआ ना, जैसे हमने लिख दिया कि दस प्रतिशत से एक बटा दस, तो इस प्रक्रिया को जो हम लिख पा रहे हैं ना, इसी को कहते हैं कि यहाँ पर Percentage लगा हुआ है, यहाँ पर Percentage से जब हम फ्रैक्शन की ओर जाते हैं तो हम कुछ क्या करते हैं, ये जो 10 प्रतिशत है, प्रतिशत हटता है तो नीचे 100 बैठता है। जो आपको सीखा है यहाँ पर कि परसेंट जैसे ही हटेगा मेरा भाई नीचे 100 बैठेगा, बट्टा के नीचे, या तो गुना में एक बटा सौ करेंगे, बात बराबर है। बट्टा के नीचे सौ लिखी है, गुना एक बटा सौ, कोई फर्क पड़ने वाली बात नहीं है, ठीक है। अब इसको अगर आपके सामने सॉल्व कर दिया जाए तो मेरा भाई यहाँ से देखिए ये कट जाएगा, यानी कि एक बटा दस, एक बटा दस आ गया। तो यानी कि ये जो परसेंट है दस परसेंट, ये अब पूरा बदल गया किसमें, एक बटा दस के रूप में, ठीक है। तो इसी को कह देते हैं हम लोग Percentage से जब हम फ्रैक्शन की ओर जाते हैं तो ये सिस्टम मेरा बनता है। उम्मीद करें थोड़ी सी बात समझ आ, समझ पाए होंगे आप। आ, आगे थोड़ा सा और से डिस्कस करेंगे क्या कुछ सिस्टम है। कुछ Percentage ऐसे होते हैं जिसे हमें ध्यान में रखना होता है, इसे बहुत Percentage की जरूरत नहीं है, उतना डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है। जो भाई पेपर में पूछा जाएगा उसी को ध्यान में रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर अभी हम उस चीज को डिस्कस करेंगे जो हूबहू पेपर में छपेंगे मेरा भाई, ठीक है। उतने डिटेल में बात नहीं करेंगे, मतलब जो जरूरी है भाई उसके लिए बात करेंगे, ठीक है। यहाँ हम पूरा चैप्टर पढ़ने नहीं आए, चैप्टर में क्या क्या जरूरी है ऐसा हम क्या क्या सीख लें कि पूरा चैप्टर को बना सकते हैं भाई। वहां से सवाल पूछ ले तो हम हिले नहीं, हम बना ले, ठीक है, वो चीजों को सीखेंगे। अब कहीं पर अगर एक लिख दिया जाए तो एक का मतलब क्या होता है, एक का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट। एक का मतलब क्या है मेरा भाई, एक का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट। क्यों? क्योंकि हंड्रेड परसेंट जो है, हंड्रेड परसेंट प्रतिशत का मतलब क्या है कि प्रतिशत जब हटता है मेरा भाई तो नीचे क्या बैठेगा, सौ बैठेगा कि नहीं बैठेगा? अगर इससे इसको काट दिया तो एक ही मिलेगा, बात बराबर। इसीलिए एक का मतलब एक हंड्रेड परसेंट होता है। अगर दो लिख दिया जाए तो दो का मतलब सीधा दो सौ परसेंट हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं होना चाहिए, इसमें क्या दिक्कत। अगर तीन कहेगा तो तीन का मतलब हो जाएगा तीन सौ प्रतिशत, इस प्रकार की चीजें होता है। लेकिन कभी <coughs> अब इस बात को समझ लीजिए, आप इस बात को समझ लीजिए, कुछ इस प्रकार से होता है। लेकिन सबसे पहले हमें कुछ इस प्रकार की चीजें जानना है कि एक का मतलब एक बटे मतलब हंड्रेड परसेंट, तो एक बटा टू का मतलब कितना होगा, एक बटा टू का मतलब प्रतिशत में कितना होगा। अगर ये चीजें हमें जानना है तो यहाँ पर आके बात करते हैं। देखिए अब हम वही सीखेंगे कि हम परसेंट, अब हम वही इसी चीज को सीखेंगे मेरा भाई कि फ्रैक्शन से Percentage और किस प्रकार से जाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि एक है, एक का मतलब आपको बताया कि हंड्रेड परसेंट होता है, आपने सीखा और बहुत अच्छा बात बोला। आपने बोला भैया एक बात बताओ यार, अपने मन से आपने कैसे कर दिया, एक का मतलब हंड्रेड परसेंट, ठीक है। हम कहेंगे कि एक बटा दो है तो एक बटा दो का मतलब कितना परसेंट होगा, तो हम बोल देंगे कि भैया अरे यार देखो एक बटा दो का मतलब पचास परसेंट होता है। क्यों हुआ, किसे हुआ, इसको जानते हैं। देखिए जब भी हम ये जो फ्रैक्शन को देख पा रहे हैं, ये फ्रैक्शन एक बटा दो, तीन बटा चार, पांच बटा छह, इस प्रकार से चार बटा पांच, ये जो सिस्टम में रहता है ना, इस प्रकार की चीजें जो रहता है ना, इसे फ्रैक्शन यानी कि क्या कह देते हैं, इसे इसे भिन्न कह देते हैं, भिन्न, भिन्न। और भिन्न से जब प्रतिशत की ओर जाना होता है, भिन्न से कहां जाएंगे, प्रतिशत की ओर जब जाना होता है तो हम मेरा भाई गुना करते हैं हंड्रेड परसेंट से। देखिए इस बात को ध्यान में रखिएगा, जब भी हम जब भी हम फ्रैक्शन, फ्रैक्शन यानी कि फ्रैक्शन का मतलब भिन्न होता है, फ्रैक्शन का मतलब क्या होता है, भिन्न होता है, और भिन्न से जब भी हम कूदेंगे Percentage की ओर में तो गुना करेंगे हंड्रेड परसेंट से, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब हम प्रतिशत में जाते हैं तो प्रतिशत का चिन्ह लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो प्रतिशत से गुना करेंगे कितना से, हंड्रेड परसेंट से। जैसे यहाँ पर एक बटा दो है तो एक बटा दो क्या है, एक बटा दो एक फ्रैक्शन है, इसको हमें प्रतिशत में बदलना है, यानी कि एक बटा दो प्रतिशत में क्या होगा, तो इसको गुना करेंगे hundred percent, <coughs> sorry hundred percent से। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, दो से काट देंगे इसको पचास बार में, तो ये हो जाएगा मेरा फिफ्टी परसेंट। कितना हो जाएगा मेरा भाई, फिफ्टी परसेंट। ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट होगा कि नहीं होगा, ये हो जाएगा आपका फिफ्टी परसेंट। अगर कहीं ये पूछ दिया जाए, इसको हम थोड़ा सरिया के लिखते हैं कि एक बटे टू को फिफ्टी परसेंट लिख दिया, अगर कहीं पे लिख दिया जाए कि एक बटे तीन को कितना प्रतिशत लिखेंगे, तो वही काम करेंगे मेरा भाई, एक बटा तीन लिखेंगे इंटू हंड्रेड परसेंट लगा देंगे। अब ये ऊपर में गुना होगा तो क्या हो जाएगा, एक सौ बटा तीन हो जाएगा, एक सौ बटा तीन प्रतिशत होगा कि नहीं होगा। इसे जब हम डिवाइड करेंगे, जब हम इसको इससे पूरा को डिवाइड करेंगे तो मेरा भाई आता है तैतीस पूर्णांक एक बटे तीन प्रतिशत, ठीक है, तैतीस पूर्णांक एक बटे तीन प्रतिशत। ऐसा क्यों आया वो भी थोड़ा सा हम बता देते हैं, थोड़ा सा पाँच दस मिनट यहाँ पर अ, मतलब चीजों को सीख लेते हैं, ठीक है। तो क्यों आया, तीन से जब हम एक सौ को डिवाइड करेंगे तो तीन तिया पहले नौ जाएगा मेरा भाई, एक आएगा जीरो, फिर तीन तिया नौ जाएगा तो फिर मेरा एक बचेगा। अब ये जो एक आया, जो भागफल आता है उसको पकड़ते हैं बीच में, और जो नीचे वाला मेरा शेषफल बचता है उसको ऊपर में रखते हैं, बटा लगाते हैं, और जिससे हम भाज दे रहे हैं भागा उसको नीचे। तो ये तैतीस पूर्णांक एक बटे तीन प्रतिशत, ये तैतीस तिया निन्यानवे और एक, एक सौ बटे तीन, मतलब सेम चीज फिर मिल जाएगा। तो ये बात यहाँ पर बनेगा। <coughs> तो यानी कि एक बटे तीन को हम डायरेक्ट लिख सकते हैं तैतीस पूर्णांक एक बटे तीन प्रतिशत, ठीक है। कहीं आपके जहन में ये चीजें बातें आ रहा होगा, भैया यार एक बात बताओ, एक बटे तीन को हमने ये लिख दिया तो एक बटे चार को क्या लिखेंगे, एक बटे चार को लिख देंगे पच्चीस परसेंट। क्यों? क्योंकि जब हम एक बटे चार को एक बटे चार को एक सौ से भगा करेंगे, मतलब एक सौ से गुना करते हैं तो चार से ये कटेगा, चार दुगना आठ, चार पंचे बीस, तो पच्चीस एक एक पच्चीस कितना हो गया, पच्चीस परसेंट हो गया कि नहीं हो गया। उसी प्रकार से एक बटे पांच, एक बटे पांच जब फ्रैक्शन में है उसको प्रतिशत में बदलेंगे तो क्या ब-, अ, क्या लिखेंगे, देखिए एक बटे पांच अगर आपके जहन में ये लिख दिया जाए एक बटे पांच, एक बटे पांच को, एक बटे पांच को अगर प्रतिशत में बदला जाए तो हंड्रेड परसेंट से गुना करेंगे, पांच से इसको काट देंगे तो बीस बार में, अर्थात बीस परसेंट का रिजल्ट देगा। मतलब नतीजा क्या आएगा, <coughs> नतीजा ये होगा मेरा भाई कि एक बटे पांच को जो फ्रैक्शन में है और फ्रैक्शन में प्रतिशत की ओर जाते हैं तो वो बीस परसेंट होता है। इस बात को भेजे में उतार दीजिए कि जब भी हम परसेंट, फ्रैक्शन से Percentage की ओर जाएंगे, भिन्न से कहां जा रहे हैं, भिन्न से प्रतिशत की ओर जाएंगे तो गुना हंड्रेड परसेंट से करना है। इतने बात समझ गए। इसके प्रकार आगे और भी चीजें आता है, जैसे एक बटा छह, तो एक बटे छह को कितना परसेंट होगा, ये सोलह पूर्णांक दो बटे तीन प्रतिशत होता है मेरा भाई, इसे मेरा याद है, ठीक है। तो इसका और एक चार्ट पूरा का पूरा आपको दे देते हैं ताकि थोड़े देर के लिए आपको याद होना, होना चाहिए ये बातें, ठीक है। ताकि देखिए यहाँ पर एक बटे पांच तक कर लिया, यहाँ पर एक बटे छह, एक बटे छह को क्या लिखेंगे? अब एक बात को समझ लीजिए, चीजें ऐसे भी काम कर सकते हैं। एक बटे छह को हमें क्या करना है, प्रतिशत में लिखना है कि क्या Percentage बन सकता है। तो एक बटा छह को <coughs> एक बटा छह को गुना करेंगे हंड्रेड परसेंट से करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे तो ऊपर गुना होगा कितना हो जाएगा, एक सौ, एक सौ बटा छह हो जाएगा। देखिए भाई छह, अब छह से अगर एक सौ को भगा करें तो कितना बार में कट सकता है? तो बोलेंगे भैया सोलह छह छियानवे होता है, होता कि नहीं? सोलह छह छियानवे, यानी कि छह से जब एक सौ को भगा करेंगे तो डायरेक्ट सोलह बार में छियानवे आएगा, छियानवे आएगा तो चार बचेगा। तो झाग जो भागफल रहता है उसको बीच में पकड़ते हैं, नीचे वाला ऊपर और ऊपर वाला नीचे, ठीक है, बात सिस्टम बन गया। अब अगर ये कट सकता है तो काट दिए, दो दूने चार, दो तिया छह, तो यानी कि सोलह पूर्णांक दो बटे तीन प्रतिशत हो जाएगा मेरा भाई, ये हो जाएगा, ठीक है। यानी कि एक बटा छह का जो प्रतिशत वैल्यू है वो सोलह पूर्णांक दो बटे तीन प्रतिशत हो जाएगा। यहां तक किसी को समस्या नहीं होना चाहिए। उसी प्रकार से अगर बात करेंगे कि एक बटे सात का कितना परसेंट होगा, एक बटे सात प्रतिशत में कितना होगा, तो आप कर सकते हैं कि एक बटे सात है तो गुना में हंड्रेड परसेंट होगा कि नहीं होगा, गुना इंटू हंड्रेड परसेंट, तो जैसे ही हंड्रेड परसेंट करेंगे कर, करेंगे तो ये नीचे नीचे तो कटेगा नहीं, नहीं कटेगा तभी तो ऊपर में एक सौ बन रहा है, नीचे सात बन रहा है। तो सात से जब एक सौ को भगा करने की कोशिश करेंगे तो चौदह सत्ते अंठानवे, चौदह सत्ते अंठानवे यानी कि चौदह बीच में आएगा, दो बटे सात आ जाएगा और ये हो जाएगा आपका प्रतिशत में बदल जाएगा। ये कैसे हुआ देखिए मेरा भाई, सात से जब हम एक सौ को डिवाइड करेंगे मेरा भाई तो सात से ये डायरेक्ट चौदह बार में जा सकता है, या आप ऐसे भी कर सकते हैं सात कम सात, ये जगह तीन, फिर क्या आ जाएगा सात चौके अट्ठाईस आ जाएगा, अट्ठाईस आ जाएगा तो ये बच जाएगा दो, ये चौदह मेरा भाग भागफल आया तो चौदह को पकड़ के रखे, नीचे शेषफल दो है तो दो मेरा ऊपर चढ़ा, सात मेरा क्या है, सात मेरा भाज्य है तो यहाँ पर नीचे सात आ जाएगा। तो ऐसी व्यवस्था बनता है मेरा भाई। आगे थोड़ा सा और देख सकते हैं आप, एक बटे आठ को <coughs> एक बटे आठ को यदि भगा करेंगे तो एक बटे आठ को जब हम भगा करते हैं तो क्या आता है मेरा भाई, एक बटे आठ को जैसे ही आप भगा करते हैं तो बारह अट्ठे छियानवे, बारह अट्ठे छियानवे यानी कि बारह का पहाड़ा पड़ दिए, बारह का, तो बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे चार बचा, चार बटे आठ हो गया मेरा भाई। तो ये चार कम चार दूने अगर कटने लायक है तो काट देंगे तो बारह पूर्णांक एक बटे दो प्रतिशत हो जाता है। एक बटे आठ, एक बटे आठ जो फ्रैक्शन है इसका प्रतिशत में वैल्यू कितना होता है, साढ़े बारह परसेंट होता है, ठीक है। तो ऐसी कुछ व्यवस्था बनता है जिसे आपको ध्यान में रखना है। एक बटे आठ, उसके बाद एक बटा नौ, एक बटा नौ होता है मेरा भाई ग्यारह पूर्णांक एक बटे नौ प्रतिशत। ये भी कैसे हुआ, आपके जहन में ये चीज आना चाहिए, एक बटा नौ इसको कहाँ ले जाना, इसको प्रतिशत की ओर लेके जाएंगे कि नहीं ले जाएंगे, बिल्कुल ले जाना है। तो गुना एक सौ करेंगे तो कटेगा नहीं, तो ऊपर में एक सौ नीचे नौ। अब इसको कटाने की कोशिश करें तो ग्यारह नौ निन्यानवे, एक नौ से ग्यारह को भगा देंगे तो मतलब एक सौ को तो ग्यारह नौ निन्यानवे डायरेक्ट होगा, तो ग्यारह बच रहा भा, भागफल में, तो ग्यारह हमने यहाँ ले आया। जब हम नौ से एक सौ को भगा करेंगे तो नौ से डायरेक्ट हम कर सकते हैं, या तो आप एक बार में ले लीजिए, नौ एक के नौ होगा मेरे भाई, एक बचा फिर जीरो, फिर नौ एक के नौ, तो ये सिस्टम बन रहा। तो हमने क्या करा, देखा ग्यारह से डायरेक्ट नौ बार में निन्यानवे आ जाएगा, तो हमने ग्यारह जो मिला उसको पकड़ के रख दिया, उसके बाद नीचे एक है तो ऊपर में एक और ऊपर वाला नीचे, यानी कि इस प्रकार से। उसके बाद फिर आ जाएगा मेरा भाई और एक दो चीजें आ जाता है, इसको समझा देते हैं ताकि आपको ये चीजें थोड़ी सी और दस बारह गो है, दस ठो है, ठीक है। <coughs> उसके बाद डायरेक्ट आएगा दस पर, मतलब दस आएगा, मतलब कितना आएगा मेरा भाई, एक बटा दस आएगा। तो एक बटा दस का प्रतिशत वैल्यू कितना होगा, एक बटा दस और गुना, गुना में हंड्रेड परसेंट करेंगे तो यही तो होता है, ये कट जाएगा तो दस प्रतिशत यानी कि दस परसेंट हो गया। तो एक बटा दस का दस प्रतिशत, फिर आएगा एक बटा ग्यारह, एक बटा ग्यारह आ जाएगा मेरे भाई, एक बटा ग्यारह। तो एक बटा ग्यारह का प्रतिशत वैल्यू कितना होगा, तो अब ग्यारह आ गया, एक बटा ग्यारह गुना एक सौ आ जाएगा, एक सौ आ जाएगा तो ऊपर में एक सौ बटा ग्यारह हो गया। अब जब इसको डिवाइड करेंगे ना तो ग्यारह नाम निन्यानवे हो जाएगा, कितना होगा, ग्यारह नाम निन्यानवे। समझने की कोशिश कीजिए कि जब भाई एक बटे ग्यारह है, एक बटे ग्यारह है गुना एक सौ करेंगे तो ग्यारह से एक सौ किसी हालत में भाग नहीं जा रहा, तो ऊपर में एक सौ आ जाएगा। तो एक सौ बटा ग्यारह का मतलब क्या है कि ग्यारह का ग्यारह नाम निन्यानवे, यानी कि भागफल में तब मेरा नौ आ रहा है और निन्यानवे को जब भाग दे रहे हैं तो एक बचेगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा ग्यारह, ये हो जाएगा मेरा भाई, बन जाएगा। कोई दिक्कत है बताइए आप इसमें और इसमें कॉमन बात क्या देख पा रहे हैं, मतलब ये उल्टा पुल्टा चलता है और कुछ भी नहीं, ठीक है मेरा भाई। ग्यारह ग्यारह निन्यानवे एक, एक सौ बटा ग्यारह ये प्रतिशत हो जाएगा, किसी बात की समस्या। उसी प्रकार से एक बटा बारह आ जाएगा मेरा भाई, उसी प्रकार से एक बटा बारह आ जाएगा तो एक बटा बारह प्रतिशत में कितना होगा, बारह अट्ठे छियानवे, बारह अट्ठे छियानवे, चार बटा बारह मेरा भाई, चार बटा बारह, तो चार कम चार, चार तिया बारह। ये अगर कटने लायक है, जो कटेगा उसी को काटेंगे, जबरदस्ती काटने की कोई दरकार नहीं है, ठीक है। जैसे हम यहाँ पर कट करेंगे एक बटा बारह है इंटू हंड्रेड परसेंट तो करना ही पड़ेगा, हंड्रेड परसेंट तो ऊपर में आ जाएगा हंड्रेड परसेंट और नीचे रह रहा बारह, तो इसको बारह से डिवाइड करना पड़ेगा, तो बारह अट्ठे डायरेक्ट छियानवे जाएगा, नीचे चार बचेगा मेरा भाई। जो भागफल रहता है उसको <coughs> जो भागफल रहता है उसको बीच में पकड़ के रखना होता है, चार मेरा ऊपर जाएगा, बारह मेरा नीचे आएगा, ये कटने लायक चार के चार तिया बारह, तो आठ पूर्णांक एक बटे तीन प्रतिशत हो जाएगा ये, ठीक है। यानी कि एक बटे एक बटे बारह का प्रतिशत वैल्यू आठ पूर्णांक एक बटे तीन। ये बेसिक बेसिक बातें हैं भाई, इसे ध्यान रखना, इसमें बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद बनेगा एक बटा तेरह, एक बटा तेरह बनेगा तो तेरह पच्चे पैंसठ, तेरह चौक अठहत्तर, तेरह सत्ते इक्यानवे, इक्यानवे नौ बटा तेरह यहाँ पर बन जाएगा मेरा भाई। ये कैसे बना, एक बटा तेरह को जब हम एक सौ प्रतिशत में गुना कर दिया जाए, एक सौ प्रतिशत से गुना कर दिया जाए तो मतलब एक बटा तेरह तो तेरह ऊपर में क्या हो जाएगा एक सौ और नीचे तेरह से इससे जब डिवाइड करेंगे तो तेरह सात मेरा हो जाएगा इक्यानवे, यानी कि यहाँ पर नौ बचने वाला है। तो जो भागफल बचता है मेरा भाई उसको पकड़ के सीधा नीचे वाला नौ जो है ये मेरा ऊपर चढ़ेगा, ये जो ये है ये मेरा नीचे पड़ जाएगा। तो तेरह सत्ते इक्यानवे और नौ कितना होता है, तेरह सत्ते इक्यानवे नौ एक सौ, एक सौ बटा तेरह आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, ये इससे गुना करेंगे तो एक सौ बटा तेरह, तो बस ये सिस्टम बना। उसके बाद फिर आ जाएगा मेरा भाई चौदह, एक बटा फोर्टीन यानी कि एक बटा चौदह आ जाएगा। इसको प्रतिशत में चौदह सत्ते अंठानवे डायरेक्ट मेरा भाई एक बात समझिए कि ऊपर में सीधा एक सौ बनने वाला है, कोई बात की दुविधा ही नहीं, एक सौ बनेगा ही, ठीक है। तो एक बटा चौदह को अगर लिखना चाहिए तो चौदह सत्ते अंठानवे, दो बटा चौदह बचेगा, तो इसको दो एक कम दो, दो सत्ते चौदह कट जाएगा, यानी कि सात पूर्णांक एक बटे सात प्रतिशत इसका करेक्ट उत्तर बन जाएगा, ठीक है। उसकी उसी प्रकार से एक बटा पंद्रह आएगा, तो एक बटा पंद्रह को क्या कर सकते हैं, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, हाँ भाई पंद्रह सत्ते पांच, तो पंद्रह छोक नब्बे, पंद्रह चौक नब्बे, दस बचेगा, दस बटे पंद्रह। क्या कोई संख्या जो दोनों को काट दे तो पांच दूने दस, पांच तिया पंद्रह, यानी कि छह पूर्णांक दो बटे तीन इसका करेक्ट उत्तर। एक बटा पंद्रह, फिर आ जाता है एक बटा सोलह, एक बटा सत्रह, एक बटा अठारह, एक बटा उन्नीस, फिर आ जाएगा एक बटा बीस। तो एक बटा बीस बहुत जरूरी है, इसको ले लीजिए। एक बटा बीस का हो जाता है पांच परसेंट। क्यों हुआ, कैसे हुआ, समझ लीजिए। अगर एक बटा बीस है, इसको प्रतिशत में बदलना तो हंड्रेड परसेंट गुना करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? ये कितना हमारे बारह का लिख दिया यार, एक बटा बीस है, बीस को इसको प्रतिशत में बोलेंगे हंड्रेड परसेंट से गुना, तो बीस से चल जाएगा पांच बार में, अर्थात पांच प्रतिशत। अर्थात क्या प्रतिशत, अर्थात पांच प्रतिशत, पांच प्रतिशत। एक बटा बीस का मतलब कितना हो गया, पांच प्रतिशत हो गया। यहां तक सभी को मतलब समझ उम्मीद है कि ये छोटी मोटी बातें आपको दिमाग में आ रहा होगा जब हम इस तरीके डील कर रहे होते हैं। अब एक चीज इसको समझ लीजिए भाई कि फ्रैक्शन से Percentage की ओर गए तो ये सिस्टम बना, ठीक है। अब कभी कभार Percentage से जब हम फ्रैक्शन को जाते हैं, मान लीजिए ये जो पांच प्रतिशत देखें तो इससे कभी फ्रैक्शन भी तो बना सकते हैं, बना सकते हैं नहीं बना सकते? जब हम देखिए जब Percentage से फ्रैक्शन की ओर जाएंगे ना तो बट्टा में सौ करते हैं, याद रखिएगा, ठीक है, या गुना एक बटा सौ, इसी चीज को फॉलो कराना है और कुछ कराना की जरूरत है नहीं, ठीक है। जैसे पांच परसेंट है तब इसको फ्रैक्शन में बदलना क्या करेंगे, पांच है तो इसका मतलब क्या है, बट्टा में सौ, पांच एकम पांच, पांच से बीस बार में, अर्थात ये एक बटा बीस हो जाएगा, ठीक है। अगर कहीं पे कर दिया जाए कि दस प्रतिशत है तो इसको क्या करें, दस नीचे हो जाएगा सौ, तो दस एकम दस, दस दम सौ, यानी कि एक बटा दस। अगर कहीं पे लिख दिया जाए कि पच्चीस प्रतिशत है तो इसका फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगा, इसका फ्रैक्शन वैल्यू क्या हो सकता है, तो आप बोलेंगे भैया ऊपर में पच्चीस है तो पच्चीस रखिए, ये जो प्रतिशत ये हटेगा तो नीचे सौ बैठ जाएगा, ठीक है। तो पच्चीस से कम पच्चीस चौका सौ, यानी कि ये वन बाई फोर्थ आ जाएगा, कोई दिक्कत, वन बाई फोर। ये Percentage को हम प्रतिशत में बदल रहे हैं। यहां तक किसी बात की समस्या, उम्मीद करें यहां तक आप सबको समझ में आया। कोई भी संख्या दे, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि पच्चीस ही दे दे कि सिक्सटी परसेंट है, इसको फ्रैक्शन में बदल के दिखाओ तो हमको नियम पता है कि जब प्रतिशत में रहता है चीजें, इसको जब हम भिन्न की ओर ले जाते हैं तो बटा सौ कर देते हैं, मतलब सिक्सटी या नीचे प्रतिशत हटेगा, नीचे सौ बैठ जाएगा, जीरो से जीरो, दो तीन छह, दो पंचे दस, यानी कि हो गया मेरा भाई तीन बटे पांच आपका करेक्ट उत्तर, तीन बटे पांच। फोर्टी परसेंट पूछेगा, थर्टी परसेंट पूछेगा, पूछो पूछे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर फोर्टी परसेंट कहीं पे पूछ दिया जाए फोर्टी परसेंट, तो फोर्टी परसेंट हटेगा तो नीचे सौ बैठा देना, ये कट गया दो दुगने चार, दो पंचे दस, यानी कि ये हो गया दो बटे पांच के बराबर। कितना हो गया मेरे भाई, दो बटे पांच के बराबर। आपको एक चीज पता होना चाहिए कि एक बटा बीस का मतलब कितना होता है, पांच परसेंट, यानी कि पांच परसेंट का मतलब बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे पांच, तो फोर्टी परसेंट का मतलब दो बटे पांच होगा। कोई दिक्कत यहाँ तक उम्मीद करें समझ गए होंगे। अब एक सवाल है मेरा भाई जो जीडी में पेपर में पूछा गया सवाल है, ये जो आप फ्रैक्शन से Percentage को अभी अभी तुरंत पढ़े, इसी पर एक सवाल है। देखिए ये सवाल आपका पूछा गया सवाल है, मैंने घर से सवाल नहीं लाया, ये सवाल जो है मेरा भाई ये पूछा गया सवाल है, इसको पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कुछ चीजें, ठीक है। देखिए सवाल में क्या कहा जा रहा है कि भिन्न तीन बटे चार का प्रतिशत तुल्यता है, यानी कि तीन बटे चार का प्रतिशत कितना होगा मेरे भाई, ये ये सिस्टम दे रखा, तो तीन बटे चार क्या है, एक भिन्न है, और जब भिन्न से हम प्रतिशत की ओर जाते हैं, जब फ्रैक्शन से भिन्न की ओर जाते हैं तो हम हंड्रेड परसेंट से गुना करते हैं, कितना से, हंड्रेड परसेंट से गुना करते हैं, तो तीन बटे चार इंटू हंड्रेड परसेंट, ऐसे तो ये डायरेक्ट आपको <laughs> चार से कट जाएगा पच्चीस बार में, पच्चीस तिया कितना हो गया पचहत्तर प्रतिशत, पच्चीस तिया कितना हो गया मेरा भाई पचहत्तर परसेंट हो गया, तो ये आपका करेक्ट, करेक्ट उत्तर हो गया, ठीक है मेरे भाई। ये उम्मीद कर रहा है कि यहाँ तक आप चीजें समझ पाए होंगे। अब Percentage में कई कबार क्या होता है कि अब यहाँ तक बात सीमित नहीं है, ठीक है। आपने कई बार पढ़ा होगा कि आपको किस कुछ इस प्रकार से दे देगा मेरे भाई कि आपने कोई सामान लाया दस रुपया में, आपने उसको बेच दिया पंद्रह रुपया में, कुछ इस प्रकार से, तो प्रॉफिट परसेंट बताइए कि लाभ कितना हुआ, लाभ प्रतिशत बताइए कि लाभ कितना हुआ, या हानि प्रतिशत बताइए कि हानि एक्चुअली में कितना हुआ है। तो इस प्रकार की चीजें भी आता है। तो सबसे पहले ये देखिए, दस रुपया में खरीदा, पंद्रह रुपया में बेचा, लाभ कितना हुआ आपको, पांच रुपया का लाभ हुआ। कहां से हो रहा है, दस रुपया में, ठीक है। इसको प्रतिशत में बदलेंगे तो हंड्रेड परसेंट से गुना, दस से दस रुपए <coughs> कटेगा, पचास परसेंट का लाभ होगा आपको। क्या हो जाएगा मेरा भाई, पचास प्रतिशत का लाभ होगा। ऐसी कुछ व्यवस्था बनता है। तो ये डिटेल में हम बात कर रहे होंगे, आगे चलिए और भी चीजें हम सीखेंगे एक एक करके, नई नई चीजों को, मतलब नया कुछ भी नहीं है, जो सवाल में आया है उसको डिटेल में सीखेंगे। और उम्मीद करें कि ये छोटी मोटी बातें आपको पता होगा। और मैंने जो पिछले बार आ, मतलब पिछले दो चार क्लास करा रखे हैं उसमें भी ये चीजें डिटेल में बात करें हैं, ठीक है। आज ये जैसे पहला सवाल ये है मेरा भाई कि बीमारी की वजह से एक व्यक्ति का भार जो है, मतलब ऐसा मत समझिए क्वेश्चन आपको, मतलब सभी क्वेश्चन भाई जो पेपर में पूछा गया हर एक टाइप से, अलग अलग टाइप से, अगर मैं आपको एक ही टाइप के बीस सवाल करा दूं तो कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन इतना आप गारंटी मान लीजिए कि आज के इस स्लाइड के अंदर भाई <coughs> एक बार मैं आपको दिखा देता हूं कि सवालों की संख्या क्या है। एक सौ चौरासी पेजेस लगे हुए हैं भाई, एक सौ चौरासी पेजेस, ठीक है। इन सभी चीजों को यहाँ पर कंप्लीट कर रहे होंगे हम लोग एक एक करके, ठीक है मेरे भाई। तो चिंता मत कीजिए, सभी को ये जो एक सौ चौरासी पेजेस देख रहे हैं ना, ये भाई मेरे घर से नहीं लाया, मतलब जो सवाल आपके पेपर में पूछा गया है वो सवाल को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पहला सवाल, मैंने सवालों को क्या करा है ना, सवालों को मैंने इस प्रकार से अरेंज कर दिया मेरे भाई। बेसिक Percentage का मतलब क्या है, जो मैंने आपको अभी अभी एक चीज बताया कि कुछ इस प्रकार के सिस्टम बना है भाई कि दस रुपया में खरीद के पंद्रह रुपया में बेच दिया, मतलब कुछ इस प्रकार के कि पहले व्यक्ति का जो भार था पहले पचास केजी था और थोड़ा सा जिम विम किया, बॉडी बना लिया, तो आप भार मान लेते कि साठ केजी होगा। तो प्रतिशत वृद्धि बताओ कि प्रतिशत में कितना बढ़ गया मेरा भाई, ठीक है। इस प्रकार से कभी कभार आपको पूछा जाएगा कि एक जिम बॉय है मेरा भाई, जिम बॉय जो पहले जिम करता था उसका वजन पहले पचास केजी था मान लेते हैं, अब उसका वजन जो है मेरा भाई साठ केजी है, पूरा भागा, डाइट वेट अच्छा से लिया, साठ केजी है, तो प्रतिशत कितना बढ़ा, प्रतिशत वृद्धि बताओ। तो पहले पचास था, अब कितना हो गया, साठ हो गया, बढ़ा कितना, दस बढ़ा ना, दस केजी बढ़ा, कहां से बढ़ा है, पहले कितना था पचास से बढ़ा, पचास से दस बढ़ा था, पचास नीचे।
अब ये फ्रैक्शन में आ गया, ये प्रतिशत में डिमांड कर रहा है, तो प्रतिशत में डिमांड कर रहा है तो हंड्रेड परसेंट से गुना करना पड़ेगा, तो पचास दूने सौ कट जाएगा, दस दूने कितना हो जाएगा मेरे भाई बीस, यानी कि बीस परसेंट उसका वजन में वृद्धि हुआ है। इस प्रकार की चीजें चलता रहेगा भाई। तो ठीक है, ये तो बहुत साधारण सा क्वेश्चन है, मतलब एग्जाम्पल के तौर पे इतना आसान नहीं है। जो भी सवाल है आपके सामने है, ठीक है। देखिए भाई, तो पहला सवाल है, पहला सवाल क्या कह रहा है कि बीमारी की वजह से एक व्यक्ति का भार, मतलब बीमारी की वजह से एक व्यक्ति का भार जो है एक महीने में 80 किलोग्राम से, कितने से भाई, 80 किलोग्राम से घटकर 80 किलोग्राम से घटकर 44 किलोग्राम हो गया, तो व्यक्ति का भार में प्रतिशत कमी बताना, प्रतिशत कमी बताना कि क्या प्रभाव पड़ा है। पहले उसका वेट 80 किलोग्राम था और वो घटकर चौसठ हो गया, तो इसमें प्रतिशत कमी बताना, मतलब बहुत बेसिक सा बात है कि पहले किसी का वेट 80 हुआ करता, अब जैसे ही जिम उम किया तो वेट क्या हुआ, घट गया भाई उन्होंने, अब चौसठ हो गया। तो इसमें प्रतिशत कमी बताना है कि प्रतिशत कमी क्या होगा। तो इसमें आराम से आप बता सकते हैं कि 80 से जब चौसठ हुआ तो कमी कितने का हुआ, प्रतिशत कमी हम कैसे निकालते हैं कि पहले जितना होता देखते हैं कि क्या है, उसमें से ये इसमें कमी हुआ कितने का हुआ। जब 80 में से आप चौसठ को घटा देंगे तो आपको ये पता चलेगा मेरा भाई कि 6 और यहाँ पर एक, यानी कि 16 का कमी हुआ। कितने का, 16 का कमी हुआ। किस चीज से हुआ है, कहां से कमी हुआ है, तो 80 से कमी हुआ तो नीचे इसको रखते हैं। अब ये फ्रैक्शन में बदल गया तो इसको प्रतिशत में चेंज कर लेंगे, हंड्रेड परसेंट से गुना कर देंगे, ये जीरो से जीरो कट जाएगा, आठ दुगने सोलह हो जाएगा, दो दस दुगने हो जाएगा बीस प्रतिशत। बीस प्रतिशत का क्या होगा, कमी होगा, और आपका जो आंसर होगा वो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर। ठीक है मेरे भाई, जैसे क्या बात हुआ, मतलब कमी बोलेगा, अगर वृद्धि बोलता, अगर ये रहता पहले अगर चौसठ रहता, ठीक है, और फिर अस्सी होता कि एक व्यक्ति का पहले वजन चौसठ था और दो महीने के बाद उसका वजन जो है वो अस्सी किलोग्राम हो गया, तो यार बताओ प्रतिशत वृद्धि कितना हुआ है। तो हम देखेंगे पहले चौसठ था, चौसठ से अस्सी जो हुआ तो इंक्रीज हुआ कितना का, तो एक्चुअली में इंक्रीज हुआ है सोलह का, सोलह का हुआ, यहां से यहां तक सोलह जाना पड़ेगा, और कहां से हुआ तो नीचे चौसठ है तो नीचे चौसठ रखेंगे, इसी को प्रतिशत में बदलना तो हंड्रेड परसेंट से गुना सोलह कम सोलह, सोलह चौके चौसठ, चार से इसको काट देंगे तो पच्चीस बार में, अर्थात पच्चीस परसेंट का क्या होता है, इंक्रीज हो जाता उसका बॉडी में, वेट में। ठीक है मेरे भाई, अगर ये पूछता तो यहाँ पर सिंपल सा बात पूछा था इस प्रकार से, तो इस साधारण तरीके से करना है। ठीक है, ये बेसिक सवाल है, लेकिन ये सभी सवाल पेपर में आया हुआ सवाल है। ठीक है, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल ये है मेरा भाई, सवाल कुछ इस प्रकार से है, मतलब भाई इतने टाइप का सवाल आपको करा देंगे कि आपको दिक्कत नहीं होगा, मतलब पेपर में जाने के बाद आपको अनुभव होगा कि भाई इस तरह के सवाल हमने कर रखा है, तो इसको आराम से कर सकते हैं। ठीक है, देखिए सवाल कहता है कि संख्या 350 में 20% की वृद्धि की जाती है। ठीक है, जब भी आपको ऐसे बोलेगा ना कि इतना में इतने की वृद्धि, तो देखिए वृद्धि का दो प्रकार से आप बना सकते हैं। जब भी बीस परसेंट, तीस परसेंट, पच्चीस परसेंट वृद्धि बोलेगा तो कोई भी प्रतिशत में जो संख्या होता है वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। ठीक है, हंड्रेड परसेंट।
अगर बोलेगा किसी संख्या में 20 परसेंट का इंक्रीज करेगा ना तो ये 100 में अपने मन से, जैसे 20 परसेंट बोला है तो वो 120 प्रतिशत कर देंगे, ठीक है। अगर 30 30 परसेंट इंक्रीज बोलेगा 30 परसेंट बढ़ा तो 100 में 30 को जोड़ करके 130 प्रतिशत हम कर देंगे अपने मन से, ठीक है। यहाँ तक बात कर रहे हैं, उम्मीद कर रहे हैं समझ रहे हैं। अगर बोलेगा कि 20 परसेंट का कमी कर दिया, 20 परसेंट का कमी कर दिया, तब हम क्या करेंगे, तो 20 परसेंट घटा देंगे 100, तो 100 में से 20 परसेंट घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, वो मेरा हो जाएगा 80 परसेंट। 100 में से अगर 20 परसेंट घटा दिया जाए तो 80 परसेंट ले लेंगे, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। तो देखिए यहाँ, यहाँ जैसे सवाल है इसको समझते हैं। सवाल कुछ इस प्रकार से है मेरा भाई, कह रहा है कि संख्या 350 में से 20 परसेंट की वृद्धि की जाती है, यानी कि कोई भी संख्या है वो 350 है, ठीक है, इसमें क्या क्या 20 परसेंट का वृद्धि किया गया तो गुना करेंगे तो 20 परसेंट का वृद्धि यानी कि 350 एक्चुअल में अपने आप में 100 परसेंट है, ठीक है, 100 परसेंट है, तो इसमें 20 परसेंट की वृद्धि की गई, वो यानी कि वो संख्या कितना हो गया, 120 परसेंट हो गया। अब प्रतिशत जैसे ही हटेगा तो नीचे हम 100 बैठाते हुए चलेंगे, ठीक है, फिर से गुना करेंगे, इसे कहते हैं हम सीरीज मेथड, ठीक है। और फिर 25 परसेंट की कमी की जाती है, फिर उसी में 25 परसेंट का कमी किया गया मेरा भाई, ठीक है, 25 परसेंट की कमी किया गया तो 25 परसेंट की कमी का मतलब क्या है, 25 परसेंट कमी यानी कि 100 में से 25 घटा देंगे तो वो हो जाएगा 75, और 75 बटे 100 है, ठीक है। तो कह रहा की जाती है तो इस प्रकार बनने वाली नई संख्या ज्ञात कीजिए। बस यही सिस्टम है कि ये संख्या है, पहले 20 परसेंट बढ़ाया गया, फिर 25 परसेंट कम किया गया, तो अब जो नया संख्या बनेगा वो संख्या क्या है उसको बताना है, ठीक है। जिसको कट छट के छोटा कर देते हैं, देखिए ये जीरो से जीरो कट जाएगा, ये जीरो से जीरो कट जाएगा, ठीक है। और कुछ कर सकते हैं, देखिए पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, चार से कट जाएगा, तीन बार में चार तिया बारह, तीन तिया नौ, पैंतीस गुना नौ जब हम करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा नौ पचे पैंतालीस का कितना होता है, पैंतालीस का हो जाएगा आपका पांच, हाथ में रह गया चार, और नौ तिया सत्ताईस और चार होता है इकतीस, यानी कि तीन सौ पंद्रह आपका करेक्ट उत्तर होगा, और आपका तीन सौ पंद्रह यानी कि डी नंबर करेक्ट उत्तर होगा, ठीक है मेरे भाई। इसे कहते हैं हम लोग सीरीज मेथड, जिसके आसानी से ये पॉपुलेशन पर भी बहुत अच्छा काम करेगा कि किसी गांव की जनसंख्या मान लेते हैं साठ हजार है, पहले वर्ष में दस परसेंट का इंक्रीज कर दिया, फिर दूसरे वर्ष में बीस परसेंट का इंक्रीज कर दिया, तो अब पॉपुलेशन क्या हो जाएगा वो बताइए, ठीक है। तो इस प्रकार से ये सीरीज कंसेप्ट का इस्तेमाल करेंगे, जो भी दिया हुआ रहेगा उसमें जो वृद्धि बोलेगा वो भी कर सकते हैं। दूसरा कंसेप्ट ये है मेरा भाई कि किसी भी संख्या में बीस, तीन सौ, तीन सौ पचास में बीस परसेंट की वृद्धि की जाती है, है कि नहीं। तो 20 परसेंट का वृद्धि का मतलब क्या है, 20 परसेंट का वृद्धि यानी कि 20 परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, एक बटे पांच होता है मेरा भाई। तो कोई संख्या यानी कि पहले पांच था अब हो गया छह, ठीक है, मानते हैं कि वो संख्या पहले पांच था अब छह हो गया। फिर क्या था कि 25 परसेंट की कमी की गई उसी संख्या में, कोई संख्या होगा जो 25 परसेंट की कमी, तो 25 परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, एक बटे चार। कैसे हुआ मेरे भाई, पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस जब हटेगा तो नीचे सौ बैठाएंगे, इसको जब काटेंगे तो पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, तो ये मेरा एक बटे चार होगा कि नहीं होगा। तो नीचे वाला मेरा ओरिजिनल नंबर होता है, मान लेंगे कि वही मेरा ओरिजिनल नंबर है, तो ये कितना है मेरा भाई, ये मेरा कितना है, चार है, तो चार है, चार में एक की कमी यानी कि चार से अब कितना हो गया, तीन हो गया, ठीक है। अब ये कंसेप्ट बन रहा है, यहाँ पर हम लिख देते हैं ताकि आप कंफ्यूजन हो। पच्चीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे चार। अब इसको सॉल्व करेंगे मेरे भाई, पहले संख्या कितना था, चार पंचे हो जाएगा यहाँ पर बीस, दूसरा बार नया संख्या क्या बन रहा है, इंक्रीज और घटाने के बाद चौथिया बन रहा है अट्ठारह। जब आप गुना करेंगे तो चार पंचे बीस यानी कि बीस मेरा ओरिजिनल नंबर है, ठीक है, और नया वाला जो बन रहा है वो अट्ठारह बन रहा है, ठीक है मेरा भाई। तो सवाल में ये जो ट्वेंटी है यही है वो तीन सौ पचास संख्या, तो ये इसका कितना है तीन सौ पचास है, ठीक है। तो ये इसका कितना गुना होगा, तो तीन सौ पचास से जब आप बीस को डिवाइड करेंगे ना मेरे भाई, जीरो से जीरो कटेगा, दो से काटेंगे तो दो एक के दो, दो सत्ते चौदह, दो मतलब इस प्रकार से इतना आ जाएगा, ठीक है, इतना आ जाएगा कि सत्रह पॉइंट फाइव, यानी कि ये इसका सत्रह पॉइंट फाइव गुना है, तब ये भी जो नया संख्या बनेगा इसका भी ये सत्रह पॉइंट फाइव गुना हो जाएगा। तो जब सत्रह पॉइंट फाइव मतलब एक सौ पचहत्तर को जब आप अट्ठारह से गुना करेंगे, इसको गुना करेंगे तो अट्ठारह पंचे हो जाएगा नब्बे, नब्बे के जीरो हाथ में रह गया मेरा भाई नौ, ठीक है। अठारह सत्ते कितना होता है, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस और नौ को अगर जोड़ दिया जाए तो एक सौ छब्बीस और पहले तो चार जोड़ देंगे तो एक सौ तीस हो जाएगा, फिर पांच जोड़ देंगे तो एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस के पांच हो जाएगा, हाथ में रह गया मेरा भाई तेरह, ठीक है, एक सौ पैंतीस, तो अठारह के अठारह और तेरह, अठारह तेरह कितना, आठ तीन ग्यारह के एक, दो और एक तीन, यानी कि इकतीस, यानी कि इकतीस, ये आ जाएगा तीन सौ पंद्रह। अंतिम में देखिए सेवन, ये एक संख्या बाद पॉइंट है तो एक संख्या बाद पॉइंट लगा देंगे तो तीन सौ पंद्रह आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, यानी कि डी नंबर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। तो आप इसको रेशियो मेथड से भी बना सकते हैं, ये हो जाता है मेरा रेशियो मेथड, ठीक है। इस बात को कितने आदमी के अंदर में ये बात घुस गया, इसको और एक बार बताते हैं, ठीक है। ये जो संख्या का जिक्र कर रहा है ना मेरा भाई, छोड़ो यार इसको छोड़ो, कह रहा कि संख्या तीन सौ पचास में से हमें मतलब नहीं कि वो संख्या क्या है, अभी नहीं देखते हैं, ठीक है। पहले बीस परसेंट की वृद्धि की गई तो बीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, एक बटे पांच। हमने कैसे जाना, क्योंकि बीस अगर प्रतिशत में है तो नीचे कर देंगे तो बटा सौ, बीस से कम बीस, बीस पंचे सौ, यानी कि ये आ गया एक बटे पांच, ये एक बटे पांच आ गया कि नहीं आ गया, एक बटे पांच, यानी कि नीचे मेरा ओरिजिनल नंबर होता है, वो जो संख्या का बात कर रहा है वो पांच ही है, ऐसा मान लेंगे हम। तो वो संख्या पांच से क्या हो गया, पांच पहले था उसमें एक की इंक्रीज यानी कि छह हो गया, ठीक है। उसके बाद आगे पढ़ेंगे तो पच्चीस परसेंट की कमी की गई, पच्चीस परसेंट का मतलब होता है कितना होता है, एक बटे चार होता है, पच्चीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे चार, यानी कि चार से संख्या तीन हो गया। तो ये पहले वाली संख्या आ गई भैया, पहले वाली संख्या जो अनुपात है वो बीस है और नया वाला संख्या का अनुपात अठारह है, लेकिन सवाल कह रहा है कि वो जो ओरिजिनल संख्या है वो साढ़े तीन सौ है, तो बीस से साढ़े तीन सौ तक जाने के लिए हमें क्या गुना करना पड़ेगा, ये इसका कितना गुना है जिससे भगा करेंगे मेरा भाई, तो साढ़े तीन सौ को जब बीस से आप डिवाइड करेंगे तो जीरो से जीरो कर जाएगा और इससे काटेंगे तो दो एक के दो सात चौदह, यानी कि ये इस प्रकार का प्रोसेस बन रहा है इतना, ये इसका इतना गुना है तो इसका भी ये इतना गुना है होगा, तो इसका जब आपने गुना किया तो आया इकतीस सौ पचास, अंतिम में एक संख्या बाद पॉइंट है तो लगा दीजिए, यानी कि तीन सौ पंद्रह आपका करेक्ट उत्तर होगा, रेशियो मेथड। और ये जो बायां पक्ष देख रहे हैं इसे कहते हैं सीरीज मेथड, तो इसे इसको भी लगा सकते हैं, इसको भी लगा सकते हैं, मैंने आपके सामने दोनों मेथड रख दिया, ठीक है भाई। उम्मीद कर समझ गए होंगे। आगे और एक दो सवाल मतलब इस पे ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे ना, दस सवाल इस पर इस पर तो क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। आगे देखिए सवाल ये है मेरा भाई।
मतलब डरने वाली बात नहीं है कि क्या ऐसा सवाल पूछ लिया जाए, सवाल कुछ नहीं है मेरा भाई, थोड़ा सा समझने की हेर फेर रहता है और कुछ नहीं है, ठीक है। बहुत आसान से सवाल है, समझने की कोशिश कीजिए। मतलब इतने टाइप से भाई कवर करने की कोशिश करेंगे, आपको लगेगा नहीं कि मतलब कोई आसान सवाल, मतलब हर तरह के सवाल हम डिस्कस कर रहे होंगे। सवाल यह है कि एक वस्तु का मूल्य दो वर्ष में घटकर, दो वर्ष में घटकर अठारह हजार से, अठारह हजार से चौदह हजार पांच सौ अस्सी हो गया, तो वस्तु के मूल्य में मूल्य ह्रास की वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। मतलब दो साल में मेरा भाई, दो साल में, दो साल में कोई जो वस्तु है वो अठारह हजार, इक्कीस, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, अठारह हजार से घटकर चौदह हजार पांच सौ अस्सी हो गया, दो वर्ष में हो गया, ठीक है। तो कितना प्रतिशत कमी हुआ है वो बताना है, कितना प्रतिशत कमी। तो जब भी देखो, देखिए मेरे भाई, अगर सिंपल ये बोलता, अगर ये बोलता कि कोई भी जो किसी का जो रेवेन्यू है, मतलब एक साल में अगर बोलता ये इस प्रकार से कि कोई चीज मेरा अट्ठारह हजार था मेरा भाई, ठीक है, अट्ठारह हजार इस प्रकार से अट्ठारह हजार, और वो घटकर हो गया चौदह हजार पांच सौ अस्सी, अगर कुछ इस प्रकार से कहता एक साल वाली, तो हम क्या करते, डायरेक्ट अट्ठारह हजार में चौदह हजार पांच सौ पचासी को घटाते और जो भी आता उसको यहां रखते मेरा भाई, उसके बाद कितने से हो रहा तो नीचे अट्ठारह हजार यहां पर लिखते, अब प्रतिशत में बदलना तो हंड्रेड परसेंट से गुना कर देते, ये प्रोसेस होता अगर एक साल के लिए बोलता तो। लेकिन इन्होंने दो साल के लिए पूछ लिया है, दो साल में, दो साल में एक वस्तु का मूल्य ह्रास घटकर इतना से इतना हो गया दो साल में, तो जब भी दो साल, या तो दो साल देगा या तो तीन साल देगा, इससे ज्यादा नहीं देगा, ठीक है। दो साल देगा, तीन साल देगा, चार साल देगा तो फिर वो रेशियो में देगा, तो चार साल के लिए बड़े आसान से आप निकाल सकते हैं। यहां पर इस सवाल में क्या करना होगा, जब भी दो सवाल के लिए दिया जाए, दो सवाल, तो इस पर क्या कीजिए कि रूट चढ़ाइए और रूट चढ़ाइए, सबसे पहले रूट चढ़ा सकते हैं, अन्यथा आप ये काम करेंगे कि इसको अनुपात रेशियो में ले लेंगे, ठीक है। इसका पीछे वाला एक जीरो एक जीरो हट जाएगा, हटा दिया आपने। अगर इसको आप काट सकते हैं तो काट दीजिए, दो से अगर काटेंगे तो दो नम अठारह डबल जीरो, ये हो गया, दो से इसको काटें दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, दो नम अठारह, यानी कि ये आ गया नौ सौ और ये आ गया सात सौ उनतीस। जब भी प्रतिशत इंक्रीज और डिक्रीज बोलेगा तो हमें बड़ा संख्या का कोई जरूरी नहीं है, ठीक है, हम संख्या को काट कर छोटा कर लेंगे। अब ये जो हो रहा प्रोसेस, ये दो साल में हो रहा है, दो साल में, दो साल में इतना से इतना हो रहा, तो दो साल के लिए जब बोला जाएगा तो जो भी संख्या रहेगा उसका रूट निकाल देंगे, यानी कि उसका स्क्वायर। ऐसा कौन सा संख्या है, तो ये देखिए तीस का स्क्वायर होता है, तीस का स्क्वायर यानी कि एक साल में तीस हो रहा है, एक साल में तीस, ठीक है, एक साल में तीस से कितना होगा, तीस से ये घट रहा है, इसका होता है भाई मेरा सत्ताईस, ठीक है, इसका कितना होता है सत्ताईस होता है। ये बात आपको पता होना चाहिए कि सत्ताईस का स्कोर सात सौ उनतीस होता है और तीस का स्कोर नौ सौ होता है, ठीक है। यानी कि पहला साल में क्या हुआ, पहला साल में तीस से सत्ताईस घट रहा है, पहला, पहले साल में हमने तीस रु-, तीस रुपया कमाया और घट के वो मतलब तीस रुपया कमाया फिर सत्ताईस हो गया। ये कैसे प्रोसेस हो रहा है, पहले साल में तीस से सत्ताईस हो रहा है पहला साल में, दूसरा साल में भी सेम चीज रिपीट होगा तो तीस से सत्ताईस होगा। जब इससे इसको गुना करेंगे तो पहला साल का टोटल रेवेन्यू मेरा कितना हो जाएगा मेरा भाई, यही होगा नौ हज़ार होगा कि नहीं, मतलब पहला साल का रेवेन्यू यहाँ पर नौ सौ हो जाएगा और दूसरा मतलब पहला साल का नौ सौ होगा, ये कर देंगे तो सात सौ उनतीस हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो साल की बातें बता रहा कि पहला साल और दूसरा साल, ये हमने, आप एक बात समझने की कोशिश कीजिए, हमें डायरेक्ट वैल्यू ये दो साल का दिया गया है, दो साल का ये दिया गया है, दो साल का दिया गया है, दो साल का दिया गया है, ये दो साल का रेवेन्यू है। तो दो साल में क्या परसेंट इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा, इस चीज का हम पता नहीं लगा पाएँगे। तो दो साल का जो एक साल में निकालेंगे ना, तो सीधा इसका रूट चढ़ा दीजिए, यानी कि ये किसका स्कोर है तीस का, यानी कि पहला साल तीस कमाए और ये किसका है सत्ताईस, तो तीस से सत्ताईस हो रही है, पहला साल है, पहला साल, दूसरा साल में सेम चीज रिपीट करेगा। तो ये डायरेक्ट वैल्यू दिया गया है तो डायरेक्ट का रूट लगा देंगे। अगर तीसरे साल मतलब तीन साल में बोलता तो इसका क्यूब कर देते हैं मेरा भाई, ठीक है, तो फिर क्यूब वाला कंसेप्ट लग जाएगा, क्यूब, तो इसका क्यूब कर देंगे। अब ये जो तीस से सत्ताईस हो रहा है ना, ये एक साल का डाटा मिल गया है। अब यहां से हम बता सकते हैं कि प्रतिशत क्या होगा, हानि होगा, लाभ होगा, जो होगा हम बता देंगे। तो तीस रुपए की रेवेन्यू मतलब जो भी है, इतना था, इतना से घटकर इतना हो गया, तो घटा कितना, तीन, तीन कहां से घट रहा है, तीस से घट रहा है, इंटू हंड्रेड परसेंट ये कर देंगे मेरा भाई। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, तीन से तीस कट जाएगा, दस परसेंट का क्या हो जाएगा, रेवेन्यू गिर जाएगा नीचे, यानी कि दस परसेंट करेक्ट उत्तर होगा। कितने व्यक्ति को यह बात समझ में आएगा, बहुत बड़ा तोप चीज नहीं है मेरा भाई, ठीक है, बहुत बड़ा तोप चीज नहीं है, बहुत आसान सी बात है, मतलब समझने की हेर फेर है कि इसमें दो साल, दो मूल्य ह्रास जो हुआ दो साल में घटकर, दो साल में, यानी कि पहला साल में इसको जब तोड़ दिए ना मेरा भाई, तोड़ दिए तो ऐसी कुछ व्यवस्था हुआ, तोड़ने के बाद, तोड़ने के बाद इसको छोटा कर लिया ताकि प्रतिशत निकालने में आसानी हो। दो साल बोला इसीलिए कर दिया और इसका रूट चढ़ा दिए। अगर दो साल नहीं बोलता तो एक साल बोलता तो हम यहीं से कर देते इसका, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। दो साल बोला है इसीलिए तो रूट वाली संख्या दिया गया है ताकि हम उसका मतलब स्क्वायर हटा सके, इसीलिए ऐसा सेट वैल्यू दिया गया है, ठीक है। अगर तीन साल वाला भी एक सवाल है उसको भी दिखाएंगे, जब तीन सवाल तीन साल में पूछा जाएगा तो हम उसी तरीके से इस सवाल का क्या करेंगे, रूट क्यूब कर देंगे। यानी कि तीस का मतलब क्या है मेरा भाई, तीस का मतलब क्या है कि तीस गुना तीस मिल रहा है नौ सौ के अंदर में, ये बात दो मिलता है तो एक बाहर, ठीक है मेरा भाई, कोई बड़ी बात नहीं, आराम से आप उम्मीद करें समझ पा रहे होंगे मेरी बातों को, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल कुछ इस प्रकार से, ये आसान सवाल है, देखिए समझने की कोशिश कीजिए। बेसिक Percentage के ऊपर जो कमी और वृद्धि है ना हमारे भाई, वही सवाल है। पेट्रोल की कीमत बिरानवे रुपए प्रति लीटर से बढ़कर छियानवे पॉइंट पांच प्रति लीटर कर दी गई है, तो पेट्रोल की कीमत में कितने परसेंट की वृद्धि हुई है, प्रतिशत वृद्धि। पहले पेट्रोल की कीमत बिरानवे रुपए प्रति लीटर था और बढ़ा करके कर दिया छियानवे पॉइंट फाइव, तो प्रतिशत इंक्रीज बताना कितना होगा। तो देखिए बिरानवे था, हो गया कितना छियानवे पॉइंट फाइव, इंक्रीज कितना हुआ मेरे भाई। जब भी आप छियानवे को छियानवे पॉइंट फाइव को बिरानवे से घटाएंगे तो आपको पता चल जाएगा ये जीरो, यहाँ तो पांच आ जाएगा, छह, छह में दो जाएगा तो चार, यानी कि फोर पॉइंट फाइव रुपए का इंक्रीज हुआ है। फोर पॉइंट फाइव रुपए का इंक्रीज हुआ कितने में, बिरानवे में, बिरानवे में। इसको प्रतिशत में बोलना तो हंड्रेड परसेंट से गुना करना ही पड़ेगा, यहाँ पर कोई दो बात नहीं है, ये पैंतालीस हटेगा तो नीचे दस बैठा दीजिए, एक जीरो से एक जीरो एक कट जाएगा बहुत आसान तरीके से, ठीक है। अब इसको चाहे तो आप एक बार काट भी ले सकते हैं, इसको काटेंगे तो देखिए दो चौके आठ, दो चौके बारह, दो से ये काट देगा दो पंचे दस, ठीक है। अब यहाँ देखिए अब छियालीस आ गया ना मेरा, छियालीस, अब इससे इसको गुना करेंगे तो कितना, पांच पच्चीस पच्चीस के पांच हाथ मेरा दो पांच बीस और दो बाईस, यानी कि दो सौ पच्चीस। अब इससे भागा कर लेंगे, आंसर मेरा सामने हाजिर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अब इसको इससे कटाने के लिए हमें सबसे पहले कितने से गुना करेगा, अगर छियालीस को मैं पांच से गुना करूँ तो पांच चौक तीस के शून्य हाथ मेरा तीन और पांच चौके बीस और तीन तेईस, तो पांच बार में बहुत कम मतलब दो सौ तीस हो रहा, पांच बार में ज्यादा हो रहा, तो यानी कि ये चार बार में जाएगा मेरे भाई, चार बार में जाएगा तो चार इसमें भी है और चार इसमें भी है और चार इसमें भी है, तो ये एक ऑप्शन नहीं होगा, तीनों में से कोई होगा, ठीक है। तो चार बार में कितना हो जा रहा है, चार बार में देखेंगे चार चौक चौबीस के चार, हाथ में रहा दो, चार चार सोलह दो अट्ठारह, ये प्रोसेस आएगा, एक बचेगा बारह में, बारह में और यहाँ एक धार जाएगा मतलब ले लेगा तो बारह, बारह में आठ जाएगा तो चार बचेगा। अब एक चालीस आ गया, इससे ये छोटा वैल्यू आ गया तो पॉइंट लगा देंगे यहाँ पर जीरो। अब ये कितना बार में काट जाएगा उसको समझने की कोशिश कीजिए। अगर इसका दस बार गुना करेंगे इसका, तो छियालीस को अगर दस से गुना कर दिया, दस बार में जाएगा तो चार सौ साठ ज्यादा हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं नौ बार में जाने की संभावना, इससे छियालीस कम जाएगा तो ये इससे अगर छियालीस घटा दे तो नौ बार में चल जाएगा कि नहीं। नौ चौक चौवन के कितना होता है चार, हाथ मेरा पांच, नौ चौक छत्तीस और पांच कितना होता है छत्तीस और पांच होता है इकतीस, यानी कि तीन सौ चौदह, नौ बार में ज्यादा हो रहा है मेरे भाई, तो आठ बार में आप ले सकते हैं, नौ बार में ज्यादा हो रहा है तीन सौ चौदह आ रहा है, तो आठ बार में जाएगा तो कितना हो जाएगा आठ चौक अड़तालीस, आठ चौक अड़तालीस के कितना हो गया आठ हाथ में रहा चार, तो आठ चौक बत्तीस और चार कितना होगा छत्तीस, तीन सौ अड़सठ। आठ बार में बहुत कम हो रहा है, आठ में आंसर भी नहीं है, तो कहीं ना कहीं सात में तो बहुत कम हो जाएगा मेरा भाई। सात में अगर देखेंगे तो सात चौक बयालीस के दो हाथ मेरा चार, सात चौक आठ चार बत्तीस, तीन सौ, तीन सौ बाईस के आसपास, तो नौ डायरेक्ट ले लीजिए ये, ठीक है, ये कट जाएगा, मतलब ये सब तो होगा नहीं, बहुत कम है, ये भी नहीं होगा तो ये डायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक उम्मीद कर रहा समझ गए होंगे। नौ बार में ये डायरेक्ट चल जाएगा, कितना बार में, नौ बार में कितना आ रहा मेरे भाई, नौ बार में ये कट जाएगा तीन चार सौ चौदह के आसपास हो रहा है, नौ छह चौवन के चार, हाथ मेरे बड़ा पांच, नौ चौके छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, नौ चौके छत्तीस और पांच कितना होता है इकचालीस, नौ चौके छत्तीस और पांच इकचालीस, यानी कि चार सौ चौदह, इससे थोड़ा सा ज्यादा ही आ रहा है, थोड़ा सा ज्यादा तो यही ऑप्शन में है, तो इसी को आंसर मार्क कर देंगे, ठीक है। उम्मीद करें सवाल आप समझ गए होंगे। बेसिक Percentage के ऊपर सवाल था, लेकिन थोड़ा सा कैलकुलेशन कराया, ठीक है, तो एग्जाम में टाइम लेगा भाई, ऐसा बोल देने से नहीं होता है कि सब आसान है, आसान नहीं है, आसान है, डाटा ठीक है बनाया जा सकता है, लेकिन डाटा में छेड़छाड़ तो कैलकुलेशन करना पड़ेगा, ठीक है। उम्मीद कर रहे हैं समझ गए होंगे आप यहाँ तक। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल, देखिए अगला सवाल मतलब बहुत आसान सवाल है, लेकिन समझने की हेरफेर रहता है। सवाल यह है कि सैंतीस जो है वो पचपन का कितना परसेंट है, ठीक है, पचपन, सैंतीस जो है वो पचपन का कितना परसेंट है, मतलब किसका पूछा जा रहा है मेरे भाई, जिसका पूछा जाता है ना उसको नीचे रखते हैं हमेशा, जिसके बारे में पूछा जाएगा। पचपन परसेंट किसका है, सैंतीस का कितना है पचपन परसेंट। अब सीधा मोटा मोटा ये बात समझ लीजिए, हमें कितना प्रतिशत है यानी कि हंड्रेड परसेंट गुना करना पड़ेगा, प्रतिशत में मांग चाहिए, ठीक है।
तो जिसका का आगे, का के आगे जो वैल्यू रहता है ना, उसे हम नीचे रख देंगे पचपन को, ठीक है। अब सैंतीस जो है, सैंतीस सैंतीस पचपन का कितना परसेंट है, तो नीचे रख देंगे पचपन को, जिसके आगे का लिखा रहेगा, मतलब पचपन का कितना परसेंट सैंतीस है, तो सैंतीस इसको परसेंट बढ़ लेंगे, हंड्रेड परसेंट से गुना कर दीजिए, बस बात बराबर है। पांच से इसको काटेंगे तो ग्यारह पच्चीस पचपन, पांच से इसको काटेंगे तो बीस बार में, ये इसको गुना कर दिया जाए तो कितना बना, जीरो जीरो एक जीरो दो सत्तर चौदह के चार हाथ में एक, दो तिया छह और एक सात, सात सौ चालीस, इसको ग्यारह से गुना कीजिए हमारे भाई, ठीक है। तो ग्यारह चौक छियासठ, ग्यारह सात सतहत्तर ज्यादा होगा, ग्यारह चौक छियासठ, और यहाँ पर चौदह में छह हो जाएगा तो आठ बचेगा, इधर कट जाएगा तो ग्यारह सत्तर सतहत्तर हो जाएगा, और सड़सठ किसमें किसमें है, सड़सठ सिर्फ इसमें है, इसको टिक करके आ जाइए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, यहीं तक बस सॉल्व हो गया, ठीक है। जब चारों चारों ऑप्शन डिफरेंट हो ना तो सवाल मतलब आसान हो जाता है ये जानने में, कहीं दो एक दो अंक मिल गया। अगर मान लेते हैं यहाँ डिफरेंट आठ रहता है, यहाँ पर नौ रहता है, यहाँ पर यहाँ पर तीन रहता है, ये सिर्फ एक के लिए छह दिखता। अब पहला बार जब हमने छह दिया पहाड़ा को, तो अगर छह मिलता तो हम सीधा इसी को आंसर मारते हैं, ठीक है भाई। इस चीज को ऑप्शन से पूरा सॉल्व करने की जरूरत है, टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। उम्मीद करें यहाँ तक आप चीजें समझ गए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल ये है मेरा भाई, देखिए समझने की कोशिश कीजिए और बहुत आसान सवाल। सवाल सवाल क्या है, अगला सवाल वही है, सवाल देखते हैं। देखिए सवाल कहता है कि मेहुल क्या है मेरा भाई, इक्कीस दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, पांच लाख साठ हजार रुपए में एक कार खरीदता है। मेहुल नाम का कोई लड़का है जो एक कार को पांच लाख साठ हजार में एक कार खरीदता, रुपए में कार खरीदता है और इसे पुनः निर्मित करता है और अंततः इसे छह लाख चालीस हजार रुपए में बेच देता है। तो कार का मूल्य प्रतिशत वृद्धि कितना परसेंट वृद्धि हुआ? उन्होंने क्या करा भाई, पांच लाख एक खटारा मतलब सेकंड हैंड गाड़ी लाया होगा पांच लाख साठ हजार में, और उन्होंने छह लाख चालीस हजार में बेच दिया, छह लाख चालीस हजार, तीन और एक चार, चार जीरो, छह लाख चालीस हजार में बेचा। इतना में खरीद कर लाया और इतना में बेच दिया, तो Percentage इंक्रीज बताना है। तो देखिए Percentage निकालना है, तो Percentage निकालने का मतलब क्या है, हमें एग्जैक्ट वैल्यू से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। इसका रेशियो ले लेंगे मेरे भाई, तो पीछे से हटाइए, पीछे से चार जीरो हट गया, पीछे से चार जीरो हट गया। अगर चार से और छोटा कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, चार से कट जाएगा चार एक के चार, चार चार सोलह, चार से कट जाएगा सोलह बार में। कितने का इंक्रीज है, चौदह से सोलह हो रहा है, दो का इंक्रीज, दो सौ और कट जाएगा, दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह और कट गया, कितने का इंक्रीज, एक का इंक्रीज। सात से आठ हो गया, मतलब सात रुपए में कार को खरीदा और उसका मरम्मत करा के थोड़ा पेंट वेंट करा के उसे आठ रुपया में बेच दिया, तो वृद्धि कितने का हुआ, एक रुपए का। कहां से, नीचे सात से, नीचे सात इंटू इसको प्रतिशत बदला हंड्रेड परसेंट से गुना, तो टोटल कितना हो जाएगा, एक सौ बटे सात प्रतिशत आपका करेक्ट उत्तर बन जाएगा। ये वाला A number right answer, A number right answer भाई, ए नंबर राइट आंसर। कितने व्यक्ति को ये बात समझ में आ रहा है जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। अगर मान लेते हैं कि पांच लाख साठ हजार और छह लाख चालीस हजार को अब आपस में घटाने की कोशिश करेंगे, जोड़ने के, तो बहुत बड़ा बन जाएगा। यानी कि आप ये समझिए कि हमें Percentage चाहिए, Percentage चाहिए तो हमें एग्जैक्ट वैल्यू से मतलब ही नहीं, क्योंकि हंड्रेड छोटा मोटा वैल्यू आएगा जो भी आएगा, ठीक है। तो उम्मीद करें समझ पाए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल आपके सामने कुछ इस प्रकार से है, इसको देखिए और भी बहुत आसान सवाल, इससे आसान सवाल दुनिया में हो नहीं सकता। कहता है कि एक संख्या को दो सौ से घटाकर डेढ़ सौ कर दिया गया है, तो Percentage कमी बताना है कितना है। तो आप दो सौ ये संख्या है, दो सौ से घटाकर डेढ़ सौ कर दिया, ये कट गया बीस से पंद्रह हुआ, पांच की कमी कहां से, नीचे बीस से हो रहा है इंटू हंड्रेड परसेंट, और भी छोटा होता पांच चौके बीस, पांच तिया पंद्रह, और भी छोटा होता एक बटे चार, एक बटे चार का मतलब होता पच्चीस परसेंट। करेक्ट उत्तर मेरा भाई आंसर हो गया, बिना देखे सही होता है सब आंसर। ऐसे भी करते पचास बटे दो सौ, पच्चीस ही आता क्योंकि पचास बटे दो सौ आता, दो सौ में से दो जीरो कट जाता और फिर पचास को दो से भगा करते तो पच्चीस आ जाता, ऐसे भी होता। फिर दो सौ से मतलब यह सिस्टम बन रहा एक बटे चार, ये कैसे समझ गए ना भाई, बीस से इसको भागा करेंगे पांच बार में, पांच पचे पच्चीस, यानी कि ट्वेंटी फाइव प्रतिशत, ठीक है। तो आपका डायरेक्ट अगर एक बटे चार आ रहा है कहीं पे एक बटे चार, तो आपको पता होना चाहिए कि एक बटे चार जो होता है वो प्रतिशत में कितना होता है, पच्चीस परसेंट के इक्वल होता है। कैसे जाने, क्योंकि एक बटे चार एक फ्रैक्शन है। अब फ्रैक्शन से जब हम Percentage को ओर जा रहे होते हैं तो इसको हंड्रेड परसेंट से गुना करना पड़ता है, तो चार से इसको काट देंगे पच्चीस बार में, तो ये पच्चीस परसेंट आपका नतीजा रिजल्ट दे देगा मेरा भाई, ठीक है। तो याद रखेंगे इस तरीके की चीजों को, और ये बहुत आसान सवाल था, ठीक है। अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल और भी क्या है, क्या कुछ पूछ रहा है ये देखिए, एक सवाल है भाई, बहुत मतलब तगड़ा सवाल है। ये क्या है सवाल, इस प्रकार से है कि तीन महीने तीन महीने में बच्चे का भार तीन पॉइंट टू केजी से बढ़कर छह केजी हो जाता है, तो बच्चे के भार में प्रतिशत वृद्धि बताइए, प्रतिशत वृद्धि। एक कोई बच्चा है मतलब थ्री पॉइंट टू केजी का और तीन महीने में उससे फर्क नहीं पड़ता इसमें कितना महीना है, उससे तीन छह केजी हो गया, ठीक है। तो एक्चुअली में इन्होंने पूछ रहा है कि भैया यार बताओ प्रतिशत इंक्रीज कितना हुआ, Percentage इंक्रीज। तो 3.2 से 6 जो हुआ तो इससे कितना बढ़ा हमारे मेरा भाई, 2.4 ने क्या है 3.2 है, तो 3.2 कितना इंक्रीज हुआ, ये 8 हो जाएगा यहाँ पर पांच में 2.8 का इंक्रीज हुआ, 2.8 का इंक्रीज हुआ कहां से, कहां से हो रहा है, 3.2 केजी से हो रहा है, 3.2 से। प्रतिशत बदलना 100% से गुना कीजिए। आप एक बात समझिए, एक संख्या के बाद पॉइंट है, एक संख्या बाद पॉइंट है, तो ये पॉइंट से पॉइंट उड़ जाएगा। अगर आप ऐसा ना करने, ये आपको आदत नहीं है, तो अगर ये पॉइंट हटेगा तो नीचे 10 आएगा, क्योंकि पॉइंट आता है तो एक लगाते हैं, उसके बाद जितना संख्या उतना जीरो, तो पॉइंट के बाद एक संख्या तो एक जीरो। और ये जो नीचे है इसका पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर 10 बैठेगा मेरा भाई, ठीक है। तो 10 से 10 यहां भी कटेगा, उससे अच्छा है कि आप यहां से एक संख्या बाद पॉइंट, एक संख्या बाद पॉइंट कट गया, कोई दिक्कत। अब सब कुछ तो कटा हुआ ही है। अब देखिए चार सत्ते अट्ठाईस, चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है, चार दुगने आठ मेरा भाई, चार से ये कट जाएगा पच्चीस बार में, पच्चीस गुना सात बटा टू, पच्चीस गुना सात बटा टू क्या बन जाएगा आंसर। देखिए पच्चीस सत्ते कितना होता है, जितना होता है पांच सत्ते पैंतीस के पांच हाथ रहा तीन, पांच दूने दस और तीन तेरह, सात, माफ कीजिए सात दूने चौदह और तीन हो जाएगा सत्रह, एक सौ पचहत्तर बटा टू हो जाएगा। इसको जब इससे भगा करेंगे तो दो अट्ठे सोलह, पहले आठ आएगा, फिर दो सत्ते चौदह आ जाएगा, ये वाला करेक्ट उत्तर हो जाएगा। और आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं, ये कैसे हुआ समझ लेते हैं। देखिए दो से इसको भागा करेंगे तो दो अट्ठे सोलह, एक बचेगा यानी कि पंद्रह बचेगा, पंद्रह बचेगा तो दो सत्ते चौदह हो जाएगा, फिर दो पंचे दस, ये सिस्टम बन जाएगा क्या? बिल्कुल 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 समझ में आ गया कि नहीं? 8.7, ये पहले मेरा 8 आ रहा था, मैंने फोकस किया यहां पर यहां पर, उसके बाद देख रहे थे कि दो आ रहा है, उसके बाद दो और सात है, तो हमने देखा पंद्रह आ रहा था, दो सात चौदह, बस इसको मार के हम हट गए और दिमाग वहां पर नहीं लगाए भाई।
ठीक है, मैं आपको वो चीज बता रहा हूँ। और ये सवाल कहाँ का सवाल है, आपको लगेगा कि मैंने घर से लाया, ना भाई ना, सवाल का सभी चीजें डेट मेंशन है उसके सामने कि कब क्या इसकी जो व्यवस्था, इसका जन्म कहाँ हुआ, कहाँ पूछा गया, पूरा कुंडली ये है। और टू एंड शिफ्ट में इतना डेट को जीडी के अंदर में पेपर में डाला गया है, ठीक है। ये समझ गए मेरा भाई, आधे से अधिक जनता को लग रहा होगा कि भैया यार इससे भगा, अगर इससे भगा नहीं कर पा रहे तो आप थोड़ी सी मतलब अभी आपका बेस मजबूत नहीं है, ठीक है। तो दो अट्ठे सोलह कर देते हैं मेरा भाई, ये आ जाएगा एक पंद्रह आ जाएगा, दो सत्ते चौदह आ जाएगा, फिर, फिर यहाँ पर एक बचेगा, फिर पॉइंट लगा देंगे, फिर जीरो दो पंचे दस ये बनेगा, ठीक है। तो दिमाग में करने की कोशिश भी करेंगे हम लोग, सभी चीजें करेंगे, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं भाई। ये एक बेसिक Percentage है, इसी में मतलब नहीं बिताना कि यही पर बिता रहे हैं पूरा, ठीक है, इससे आगे भी निकलना है। तो आज पूरा डिटेल में बात कर रहे होंगे इस क्लास के अंदर में। अब अगला सवाल ये देखिए, अगर हो सके तो आपको करने की कोशिश करें, ठीक है, मैं कोशिश करूंगा कि आप बताइए। देखिए एक सवाल क्या है, इस प्रकार से है मेरा भाई। सवाल ये चाह रहा है कि सवाल एक खिलौने की कार की लागत अट्ठारह सौ रुपए है। एक खिलौने की कार है जिसकी लागत भाई अट्ठारह सौ है, थोड़ा इधर आ जाता, अठारह सौ है, इसके मूल्य, मूल्य को सेल में घटाकर, मतलब इसका मूल्य एक खिलौने की कार है जो अठारह सौ रुपए है, सेल में इसको पंद्रह सौ रुपए में दिया कर दिया है, तो मूल्य में कितने परसेंट की कमी आ गई भाई, हमने बता रहे हैं। ये सवाल आपका लिए है और ये सवाल का आंसर आपको बताना ही होगा, ठीक है, आपका बताना है ये सवाल, ठीक है। उम्मीद कर सक जाएंगे आप। और ये सवाल आप कर गए ना तो भाई तो समझ लेंगे कि आपको चीजें समझ में आ रहा है, ठीक है। अब अगला सवाल देखिए, अगला सवाल ये है, इस सवाल में ऐसा क्या पूछा जो आपसे ना बने, ऐसा कोई सवाल ही नहीं है जो आपसे नहीं बनेगा, ठीक है। देखिए सवाल क्या कहता है, सवाल कहता है एक ट्रक का मूल्य से, एक ट्रक का मूल्य से सत्रह परसेंट कम कर दिया गया और अब इसका मूल्य इतना रुपए है, इसका मूल्य, इसका मूल मूल्य क्या था, इसका मूल मूल्य क्या था, वो चीजें पूछ रहा है, ठीक है। आप आराम से बता सकते हैं इस सवाल को। देखिए सवाल बहुत ही ज्यादा टफ नहीं है। एक ट्रक का मूल्य में, एक ट्रक का मूल्य में सत्रह परसेंट की कमी की गई, अब और उसका मूल्य जो है वो क्या है मेरा भाई, वो है तैतीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ अड़तालीस रुपए अभी दाम है। तो इसका मूल्य, इसका मूल मूल्य ओरिजिनल रुपए कितना था, तो ओरिजिनल रुपए मान लेते कि एक्स है, ठीक है। एक्स में उन्होंने सत्रह प्रतिशत की कमी कर दिया, एक्स में सत्रह परसेंट की कमी, तो सत्रह परसेंट का कमी मतलब यानी कि वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट रहा होगा, तो हंड्रेड परसेंट में सत्रह की जब हम कमी करते हैं तो कितना होता है, तो दस में सात जाएगा तो तीन बचेगा, यहाँ पर नौ, कैसे नौ हो जाएगा, नौ में एक जाएगा तो आठ बचेगा, तो तिरासी परसेंट, यानी कि अब उसका मूल्य जो है वो तिरासी परसेंट है, तिरासी बटे एक सौ परसेंट ये बराबर है। अब इसका जब इसको घटाया तो इसका मूल्य कितना है, तैतीस, कितना है भाई, तैतीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ अड़तालीस है।
तो इसका ओरिजिनल मूल्य कितना है, एक्स है मान लेते हैं, तो यहाँ से एक्स का वैल्यू डिमांड किया गया है, इसका आंसर एक्स का वैल्यू निकाल देंगे तो आंसर आ जाएगा मेरे भाई, ठीक है। तो एक्स का निकालने के वैल्यू को कोशिश करते हैं, तो जब एक्स का यहाँ से वैल्यू निकालेंगे ना तो ये जो तैतीस हजार है, तैतीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ जो अड़तालीस यहाँ पर बच रहा है, ये जो नीचे वाला देख रहे हैं एक सौ, ये बराबर के ऊपर जाएगा तो ये भगा में ऊपर जाएगा तो गुना में हो जाएगा, ठीक है। और अब जो ये नीचे आएगा मेरा भाई, नीचे आएगा तो ये तिरासी आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब एक बात बताइए, अंतिम में दो जीरो है, अंतिम में दो जीरो, तो इसका आंसर अंतिम वाला दो जीरो होना चाहिए, इसका अंतिम। जब भी इससे इसको भगा करेंगे तो ये इससे कटेगा और अंतिम में जब गुना होगा मेरा भाई तो दो जीरो ले ही लेगा, तो इसका आंसर सिर्फ अंतिम में दो जीरो ही दिख रहा है, तो इसका करेक्ट उत्तर मार्क करके चल चल आइएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आ रही। इसे अगर इसको कटाने की कोशिश करेंगे ना तो भाई तिरासी ऐसा कोई संख्या नहीं जो इसको काट पाएगा। तिरासी कैसे काटे, देखिए अगर ट्राई करते हैं चार दुगने आठ, तीन से कटेगा, तीन दुगने छह, तीन दुगने छह और फिर दो बचेगा तेईस, कटेगा ही नहीं मेरा भाई, तेईस कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, ठीक है। आठ तीन ग्यारह, ग्यारह से भी नहीं कट रहा, चार से सात से सात नहीं कटेगा, आठ नौ, नौ अट्ठे बहत्तर, दस कटेगा ही नहीं मेरा भाई, कटने का सवाल ही नहीं होता। तो अंतिम में दो जीरो यानी कि गुना का जो फाइनल रिजल्ट आएगा वो अंतिम में दो जीरो लेकर ही आएगा, तो इसका करेक्ट उत्तर सी हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करें ये सवाल आप समझ पाए होंगे, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, देखिए, ठीक है, तो उम्मीद करें ये सवाल आप समझ पाए होंगे। एक ट्रक का मूल्य जो है सत्रह परसेंट कम किया गया, एक ट्रक का मूल्य हमें नहीं पता लेकिन उसका सत्रह परसेंट कम किया गया, तो ट्रक का मूल्य को हमने एक मान लिया और उसमें जब सत्रह परसेंट की कमी किया गया तो उसका मूल्य कितना हो गया, अब तिरासी परसेंट रहा होगा, सत्रह परसेंट तिरासी परसेंट तिरासी बटे एक सौ, तो कम करने के बाद मूल्य इसका इतना हो गया, तो हमें x का वैल्यू चाहिए, तो x का जब वैल्यू निकालेंगे तो x बराबर हो गया, ये जो वैल्यू है ये यहीं रहेगा, ये नीचे वाला चल जाएगा मेरा ऊपर और ऊपर वाला आ जाएगा नीचे, तो ये बन जाएगा आंसर। अंतिम में दो जीरो गुना करने के बाद फाइनल रिजल्ट आएगा, तो सिर्फ एक ही ऑप्शन है, इसको टिक मार के आगे चल जाएगा, क्योंकि इसको कैलकुलेशन करेंगे तो भाई तीन मिनट से ज्यादा समय लग जाएगा यहाँ पर, तो करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उम्मीद करें समझ पाए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल क्या है भाई, कोविड से रिलेटेड सवाल है, कोविड से रिलेटेड, कोविड नाइनटीन से रिलेटेड। अब ये सवाल आप खुद बनाएंगे, मुझे ऐसा आशा है। कोविड नाइनटीन महामारी के प्रकोप के कारण एक गांव की जनसंख्या पंद्रह हजार सात सौ पचास से घटकर चौदह हजार चार सौ नब्बे हो गई, तो उस गांव की जनसंख्या में कितने परसेंट की कमी होगी, ये सवाल कौन बनाएंगे, ये सवाल आप बनाएंगे। और ऐसा नहीं कि फर्जी सवाल है मेरा भाई, यहाँ पर आप देख लेते हैं डेट मेंशन्ड है, ठीक है, इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे ये सवाल है, अब जितने आसान सवाल रहेंगे वो सवाल को आपको खुद प्रैक्टिस करना है, ठीक है। अब देखिए, अब ये सवाल है, क्या कह रहा है कि एक व्यक्ति का साप्ताहिक वेतन बारह सौ रुपए था, लेकिन अब वो अठारह सौ रुपए कमाता है, तो व्यक्ति के वेतन में कितने परसेंट की वृद्धि हुई, ये सवाल कौन बनाएगा, आप बनाएंगे इस सवाल का आंसर, ये सवाल का आंसर आप बताएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे अगर बारह से, से अगर ऐसे दिमाग में करेंगे तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, चार तिया बारह, मतलब तीन चौका बारह, तीन चौका अठारह, कितना हो जाएगा, तीन चौका बारह, तीन चौका अठारह, फिर दो से कट जाएगा भाई, दो दुगने चार, दो तिया छह, इसे भी दो से तीन हो रहा है, एक इंक्रीज दो फिफ्टी परसेंट का इंक्रीज हो जाएगा, ये बड़ा करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो इसको सवाल को आपको बनाना है, कॉपी में छाप छुप करके आप चाहे जैसे भी बनाए बनाए, और हो सके तो कमेंट में इसका आंसर डालने की कोशिश करेंगे, ठीक है।
अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल ये है, इस सवाल को आपको हम बताएंगे क्योंकि अब मैं चाहता हूं कि आपको हर एक टाइप के सवाल हम लेकर आए हैं आपके लिए, ठीक है। देखिए सवाल यह है कि यदि x माइनस वाई का पचासी परसेंट x प्लस वाई का पच्चीस परसेंट है तो y का x प्रतिशत कितना होगा, y x का कितना परसेंट होगा, जिसके आगे जिसके आगे x रहेगा मेरा भाई उसको नीचे रखना है, ठीक है। अब ये सवाल देखिए, अगर आपको कुछ अगर याद हो तो काफी सारी चीजें यहां से मैं समझा दूंगा, एक दो रिमाइंडर मतलब जो चीजें पीछे वाला भी याद कराने की कोशिश है, ठीक है। यदि x का y परसेंट मतलब x माइनस वाई का, x माइनस वाई का पचासी परसेंट, पचासी प्रतिशत, प्रतिशत बराबर है किसका, x प्लस वाई के, x प्लस वाई के, थोड़ा सा इसको हटा लेते हैं, ठीक है, छोटे कर दिए भाई। X प्लस वाई का कितना परसेंट भाई, पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, x प्लस वाई का पच्चीस परसेंट बराबर है, ये चीजें बराबर है। तो एक बात बताइए, यहां से आपको कुछ चीजें ध्यान में मैं चाहता हूं कि इस, इसको कैसे सॉल्व करा जाए, ठीक है। देखिए एक बात समझिए, बराबर में जब ऊपर वाली चीजें सेम रहता तो हम काट सकते हैं। अब बोलेंगे भैया यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो जैसे एक प्रतिशत से प्रतिशत हम काट देंगे, ठीक है। आपको रेशियो में एक चीज पढ़ाए थे कि भैया अगर मुझे x माइनस वाई का मान पता करना है, x माइनस वाई, तो x माइनस वाई के साथ वाला जो मान है वो नहीं लेगा, वो अगला वाला का मान होगा। तो x माइनस वाई का मान यहां पर कितना हो जाएगा, अगर मुझे x माइनस वाई बटे x प्लस वाई का वैल्यू चाहिए, अगर ऐसे भी आप चिंता ना करें तो देखिए x माइनस वाई का मान हमें चाहिए तो x माइनस वाई रखे, बटे बटे क्यों आया, क्योंकि ये चीज गुना में है तो बराबर की पटे भगा में, अब ये बीच में बराबर है तो बराबर के अगला वाला जो संख्या है वो ऊपर में ही रह गया, और ये जो गुना में है ये नीचे आ जाएगा, भगा में आ जाएगा। कितने व्यक्ति को ये बात समझ में आ गया? अब मुझे क्या चाहिए, अब मुझे x और y का अलग अलग वैल्यू चाहिए। क्यों? क्योंकि हमें x और y का अलग अलग वैल्यू चाहिए, तभी हम ये बात बता पाएंगे कि क्या कुछ कितना परसेंट बनेगा मेरा भाई, ठीक है। तो देखिए अब जब इस प्रकार की चीजें रहता कि a माइनस बी बराबर दस और b b और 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 a प्लस बी बराबर मान लेते हैं किस लिख दिया जाए, और आपसे ये पूछा जाए कि भैया बताओ a और b का अलग अलग वैल्यू क्या है, तो आप आराम से बता सकते हैं। A का वैल्यू जब भी निकालेंगे तो दोनों को जोड़ करके दो से डिवाइड, तो 20 प्लस दस बराबर तीस हो जाएगा, 30 को दो से हम डिवाइड करेंगे तो हमें 15 प्राप्त होगा, यानी कि A का वैल्यू तो अब कितना हो जाएगा 15। और हमें अगर B का वैल्यू पता करना है तो दोनों को घटा करके, माने दोनों को घटा करके 10 में से 20 जाएगा, मतलब 20 में से 10 जाएगा तो 10 बचेगा, 10 बचेगा <coughs> और 10 को 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना बचेगा, 5 बचेगा, तो b का वैल्यू 5 हो जाएगा, ठीक है। कुछ उसी कंसेप्ट का यहां पर इस्तेमाल करने वाले हैं हम। अगर आप इसको काट के छोटा भी कर सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, 5 से इसको काटेंगे तो पांच पचे पच्चीस, और इसको 5 से काटेंगे तो कितना, पांच के पांच और पांच तिया पंद्रह, तेरह, भाई पांच पांच एक के पांच, पांच एक के पांच जाएगा तो कितना बचेगा मेरे भाई, पांच एक के पांच तीन बचेगा तो पांच सत्ते पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। तो x माइनस वाई का वैल्यू पांच है और x प्लस वाई का वैल्यू कितना है, सत्रह है। तो x का वैल्यू जब निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड, तो सत्रह और तीन बीस दो बाईस, बाईस में से बाईस को दो से डिवाइड करेंगे तो ग्यारह आ जाएगा बिल्कुल। और y का वैल्यू जब लाएंगे तो इससे घटा देंगे तो सत्रह में से पांच घटेगा तो कितना बचेगा बारह, बारह को दो से डिवाइड करेंगे तो छह आ जाएगा। अब पूछ रहा है कि क्या पूछ रहा है, पूछा है कि x का y कितना परसेंट है, तो x का, का किसके आगे है, का के बाद वाला कौन संख्या x, तो x का वैल्यू नीचे रह जाएगा, यानी कि ग्यारह नीचे हो गया, ऊपर छह है, इसको प्रतिशत में बदला हंड्रेड परसेंट से गुना कर दीजिए तो छह सौ बटे ग्यारह हो जाएगा। इसको अगर इससे काटा जाए तो ग्यारह पचे पचपन फिर पचपन, ग्यारह पचे पचपन फिर पचपन, यानी कि छह बटे ग्यारह, ये करेक्ट तो उत्तर होना चाहिए। पचपन पूर्णांक छह बटे ग्यारह यही होगा, यही होगा, पचपन पूर्णांक छह बटे ग्यारह तो नहीं होगा, तो चौवन के आसपास आंसर होगा। देख लेते, कर लेते हैं भाई, ऐसे नहीं बना, ग्यारह पचे पचपन कर दिए ना, ग्यारह पचे पचपन कर दिए तो फिर पचास बचेगा, पचास बचेगा तो ग्यारह चौके चौवन हो जाएगा, फिर पचास बचेगा तो चौवन हो जाएगा, तो चौवन में छह बटे ग्यारह यानी कि ये वाला आंसर हो जाएगा छह बटे ग्यारह, ठीक है, ये वाला डी नंबर करेक्ट उत्तर हो गया। कैसे हो गया भाई, यहाँ पर समझ लीजिए, ग्यारह को जब हम कितना से भागा कर रहे हैं, छह सौ से भागा कर रहे हैं, तो ग्यारह पचे पहले देंगे पचपन को भागा तो यहाँ पर बचेगा मेरा पांच, फिर जीरो, फिर ग्यारह चौके चौवालीस हो जाएगा तो फिर चौवालीस कर देंगे, फिर यहाँ पर छह बचेगा तो ये चौवन जो बीच में रहता भाग पर इसको पकड़ के बीच में रखते हैं, नीचे वाला ऊपर चला जाएगा और ऊपर वाला नीचे, यानी कि इतना प्रतिशत आपका करेक्ट उत्तर होगा और ये आपका करेक्ट उत्तर, ठीक है भाई। उम्मीद कर समझ पाए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल क्या है, अगला सवाल सेम टू हूबहू कॉपी पेस्ट सवाल है, ठीक है, तो इस सवाल को सेम टू सेम उसी से रिलेटेड सवाल है। अगला शिफ्ट में पूछा, वो शायद टू शिफ्ट में पूछा होगा, ये थर्ड में पूछ लिया। देखिए ये फोर्थ में पूछा गया था, ये <coughs> कहाँ चला गया भाई, ये फोर्थ शिफ्ट में पूछा गया था दस तारीख को, और फिर ये सवाल पूछा तेईस को पूछा गया है थर्ड शिफ्ट में, ठीक है। दस से बाद लेकर तेईस, सत्रह को पूछा था, सत्रह से कुछ दिन पांच दिन के बाद ये सवाल फिर रिपीट कर दिया, तो ये पूछा। तो इस सवाल का आंसर हम चाहते हैं कि आपका इस सवाल का आंसर जो है वो आप कमेंट बॉक्स में दें, आपका इंतजार रहेगा, ठीक है। अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल में कुछ इस प्रकार से है, यहाँ पर आधा है सवाल, आधा ऊपट्टी है। प्रियंका सुसज्जित सुस, सुसज्जित ना, प्रियंका सुसज्जित ना किया हुआ एक फ्लैट, अच्छा प्रियंका सुसज्जित ना किया हुआ एक फ्लैट, एक फ्लैट मतलब घर खरीदा, जो कि घर मतलब सुसज्जित नहीं था, पूरा से बना हुआ नहीं था, उन्होंने कुछ अपने मन से करा होगा, वही चीज बता रहा है, ठीक है। कितने में खरीद लिया भाई, एक दो इक्का दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, मेरा भाई दस लाख का मतलब साठ लाख रुपए में खरीदा, और उन्होंने इसे सुसज्जित किया और अंततः इन्होंने साठ लाख, और ये कितना हो जाएगा मेरा भाई, बारह लाख होगा क्या, बारह लाख कैसे हो सकता है भाई, इससे ज्यादा होगा। ये कितना है मेरा भाई, इक्का दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, यानी कि साठ लाख, और ये कितना है, इक्का दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, एक करोड़ बीस लाख, मतलब साठ लाख में खरीदा और एक करोड़ बीस लाख रुपए में बेच दिया, ठीक है। तो फ्लैट का मूल्य प्रतिशत में वृद्धि, अब साठ लाख में खरीदा और एक लाख बीस, यानी कि इसका डबल, यानी कि फिफ्टी परसेंट का क्या किया, फिफ्टी परसेंट या हंड्रेड परसेंट का मुनाफा कर लिया। साठ में खरीदा, एक लाख बीस में बेचा, तो हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट डायरेक्ट डायरेक्ट किया है। ऐसे समझ लेते हैं, यहां पर समझ लेते हैं। अगर इसका मैंने, अब देखिए यहां पर कितना जीरो है मेरा भाई, दो दो चार और दो छह, छह जीरो इसका हटाइए, दो दो चार और दो छह, छह जीरो इसका भी हटा दिए, छह कम छह कट गया, छह दुगने बारह कट जाएगा। यानी कि अगर घर एक रुपए में खरीदा, दो रुपए में बेचा, तो प्रॉफिट कितना हुआ, एक रुपए का। कहां से, एक रुपए से इंटू हंड्रेड परसेंट, तो एक रुपए से एक रुपए यानी कि हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। कितने का, हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट, ये आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। यहां से आप रेशियो निकाल करके मान को निकालेंगे, उतना बड़ा कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उम्मीद करें यहां तक आप समझ पाए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं मेरा भाई। अगला सवाल ये है आपके सामने, अगला सवाल और भी आसान सवाल, थोड़ा सा क्या पूछा समझने की कोशिश कीजिए। सवाल ये है कि यदि ए का अठारह परसेंट बी के चालीस परसेंट के बराबर है तो ए बी का मान क्या होगा। तो ए बी का अनुपात क्या है, ए बी का पूछ रहा है। ए का अठारह परसेंट, ए का अठारह परसेंट यानी कि ए लिखेंगे, का का मतलब गुना, ये अठारह प्रतिशत है तो प्रतिशत लगाइए, ठीक है। ये बराबर है किसके, बी के चालीस परसेंट के, तो बी के फोर्टी परसेंट के मान के इक्वल है ये वाला चीजें। की হলো, কেন কাটাই গেছে? তবে আমি আমি শুনলাম কাটাই গেল নাকি, এই ধোকা হইতেই থাকে আমার সঙ্গে। কোয়ালিটি ঠিক আছে। अब देखिए मेरे भाई, एक ही चीज आपको सिखाया था मैंने कि अगर मैं इस प्रतिशत को हटाऊंगा यहां से तो नीचे सौ आएगा, नीचे सौ आएगा, इस परसेंट को हटाऊंगा तो नीचे सौ आएगा, इसमें कोई दो राय है क्या? नहीं। तो बराबर का नीचे नीचे भी हम काट सकते हैं, नीचे नीचे अगर समान है तो कट जाएगा, क्योंकि बराबर का ऊपर जाएगा तो ऊपर नीचे चढ़ेगा तो ऐसे कट ही जाएगा, ठीक है। तो ऐसा ना करके अगर, अगर हम इसको डायरेक्ट काट देते हैं, परसेंट से परसेंट आप काट दिए, ठीक है। अब परसेंट से परसेंट काट दिए, दो से नौ बार में, दो से चल जाएगा बीस बार में। तो ए बटा बी जब यहां से निकालेंगे तो ए का मान यहाँ है, बी बराबर की पट्टी आएगा तो यहाँ गुना में है तो बराबर की पट्टी भागा में, उसके बाद बराबर की पट्टी बीस है तो बीस को रख दीजिए, बराबर ये गुना में है नौ तो ये बराबर के नीचे चल जाएगा, ठीक है। इतना तो करना ही पड़ेगा क्योंकि रफ, ठीक है। अब क्या पूछ रहा है, ए बी का मान क्या होगा, तो ए बी का मान, ए का मान बीस है और ये अनुपात में नौ हो जाएगा, तो बीस अनुपात नौ आपका करेक्ट उत्तर, डी नंबर करेक्ट उत्तर। किसी को आपत्तिजनक यहाँ पर बात नहीं होना चाहिए, सबको समझ में आ रहा होगा बातें, कहां से कहां चला गया, ठीक है भाई। उम्मीद करें समझ गए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल ये है, शराब पानी का जो कंसेप्ट है, शराब पानी क्या पूछ रहा है, कंसेप्ट कुछ नहीं, बहुत आसान सवाल आपके सामने ये है भाई कि कह रहा है कि शराब पानी का घोल क्रमशः सात और एक के अनुपात में है। शराब का मतलब हो तो शराब को एस से लिख देते हैं और पानी को पी से लिख देते हैं। अभी फिलहाल के लिए इसे वाइन और वाटर लिखेंगे तो डब्ल्यू डब्ल्यू बात बराबर हो जाएगा। तो ये सात और एक के अनुपात में है, ठीक है, अनुपात से बना है, मतलब सात भाग शराब और एक भाग पानी का घोल क्रमशः सात और एक के अनुपात में बना है। इस घोल में शराब की प्रतिशत सांद्रता ज्ञात कीजिए। शराब की मतलब टोटल घोल कितना हो गया, टोटल घोल आठ हो गया, आठ, टोटल घोल कितना हो गया आठ, घोल आठ हो गया टोटल। टोटल में शराब की मात्रा क्या है? सात है। इसका प्रतिशत पूछ रहा है कि कितना होगा, सांद्रता मतलब घोल ही होता है मेरा भाई, ठीक है। तो ये इससे इसको भागा कर दिए, आंसर आपके सामने हो जाएगा, ठीक है, भागा कर देंगे। टोटल जो शराब की देखिए एक बात समझिए, सवाल क्या कर रहा है, शराब और पानी का घोल सात और एक के अनुपात में से बना है, इस घोल में शराब की प्रतिशत सांद्रता ज्ञात कीजिए। शराब की प्रतिशत कितना है? टोटल आठ है, आठ में से शराब कितना है? सात, सात भाग। टोटल आठ, टोटल आठ मतलब घोल कितना है? एक भाग पानी और सात भाग शराब, तो टोटल आठ हो गया ना। तो आठ में से सात क्या है? शराब ही है, तो सात शराब है, तो इसका प्रतिशत निकालेंगे तो हंड्रेड परसेंट तो गुना करना पड़ेगा, यही बात हमने किया है। तो ऊपर हो जाएगा यहाँ पर सात सौ, सात सौ बटे आठ, इससे इसको भागा कर दिया मेरा भाई। सभी ऑप्शन डिफरेंट है, एक निकाल के हमें पता कर सकते हैं कि आठे आठे चौसठ ज्यादा हो जाएगा तो आठ सत्ते छप्पन, यानी कि आठे आठे चौसठ, आठ सत्ते छप्पन, आठे आठे चौसठ, आठ नाम बहत्तर, नौ बार में ज्यादा हो रहा है, यानी कि आठे आठे चौसठ, जिसका पहले आठ है वही आंसर हो जाएगा। बस बी नंबर मार के हट जाइए और कुछ करने का जरूरत नहीं, क्योंकि आठ को जब हम सात सौ से डिवाइड करेंगे तो आठे आठे चौसठ मेरे सामने आएगा, तो यहाँ पर छह बचेगा, फिर जीरो आएगा, फिर आठ सत्ते छप्पन लेंगे तो बात बराबर है मेरा भाई, यही आएगा, ठीक है। उम्मीद करें समझ गए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल, इस सवाल का आंसर आपका थोड़ा सा यहाँ पर दिमाग का जरूरत पड़ेगा और उम्मीद कर रहे हैं आपके सामने बहुत दिमाग है आपका यार, अपनी ताकत को पहचाने और काम को करें बेहतरीन तरीके से। देखिए सवाल क्या है, यदि संख्या 40 में 40 परसेंट की वृद्धि की जाती है तो वास्तविक संख्या में वृद्धि क्या, क्या वास्तविक संख्या, अब बार क्या लिखा है यार, वास्तविक वृद्धि क्या होगी, ये चीज चाहिए। अगर संख्या <laughs> वास्तविक वृद्धि मान लेते हैं कि 40 कोई संख्या है, ठीक है, इसमें हमने हमने 40 परसेंट का इंक्रीज कर दिया, 40 परसेंट का इंक्रीज कर दिया, ठीक है, तो संख्या क्या बनेगा वही चाहिए। तो 40 परसेंट परसेंट हटेगा तो नीचे 100 बैठा देंगे, ये दो जीरो से ये दो जीरो कर देगा, चार चार सोलह, कितना बढ़ा भाई, सोलह बढ़ा, सोलह बढ़ा, तो संख्या 40 था, 40 में और 16 बढ़ गया तो कितना होगा, चालीस दस पचास तो छप्पन, तो छप्पन कहाँ दिख रहा है, एक ही ऑप्शन डी, ये आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। कितने आदमी को यह बात समझ में आया, चालीस प्लस सोलह इक्वल टू छप्पन, आपका करेक्ट उत्तर रिजल्ट यहाँ पर दे दिया, छप्पन भाई, चौवन नहीं छप्पन। उम्मीद करें यहाँ तक बात आप समझ पाए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल यह है, इस सवाल में क्या पूछा जा रहा, बड़ा बड़ा दिख रहा है लेकिन उतना जो जोर है नहीं सवाल। सवाल यह है कि पिंकी अपनी, पिंकी अपनी कार की टंकी में 20 लीटर पेट्रोल भरती है और वो एक यात्रा पर जाती है, ठीक है, और टंकी में केवल 5.5 लीटर पेट्रोल बचता है, तो टंकी में पेट्रोल में कितना परसेंट का परिवर्तन हुआ? एक बात समझिए, 20 लीटर पेट्रोल भरी और 5.5 लीटर बचा है पेट्रोल टंकी में, इतना बच रहा है, तो पेट्रोल का परिवर्तन में कितना परसेंट हुआ, मतलब कितना गाड़ी तेल पी गई, यहाँ पर देख लेंगे, ठीक है। तो इतना से इतना जो हुआ तो कितना हुआ, मतलब कितना खपत हुआ, पेट्रोल का खपत कितना हुआ मेरा भाई, तो 20 में से जब आप 5.5 को घटाते हैं ना तो आपका आंसर होता है 5, यहाँ पर 19 में 5 जाएगा तो कितना बचेगा 14, यानी कि 14.5 पेट्रोल का परिवर्तन हुआ। कितना में से 20 में से 20 कर देंगे और इसको प्रतिशत मतलब 100% से गुना करना ही पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये हटेगा तो नीचे एक जीरो ले लीजिए अपने मन से, ठीक है। तो 20 पंचे सौ, पांच दूने दस, एक सौ पैंतालीस को दो से जब भी आप डिवाइड करेंगे ना मेरा भाई, तो दो सत्ते चौदह सात आएगा पहले, दो सत्ते चौदह सात आएगा पहले, सात एक ही ऑप्शन ये है आपका करेक्ट उत्तर। मार के भाग जाइए और कुछ करने की जरूरत नहीं है। इतना बड़ा दिख रहा है पूरा एकदम, लेकिन सवाल में कोई ताकत नहीं है, ठीक है। उम्मीद कर समझ गए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल फिर आपके सामने ये है, इस सवाल का चाहेंगे कि आपका आंसर देना चाहिए आपको। देखिए देखिए बहुत आसान सवाल है कि हम्म देखिए यदि रीता और गीता की आय क्रमशः 1600 और 2400 है तो गीता की आय रीता की आय से कितने परसेंट अधिक है? ले भाई बात बन गई ना। अब आपको ये चीजें नॉलेज में आ जाएगा भाई कि आपने जो पढ़ा है ना Percentage, कभी कभी तो पढ़ाई होगा, अंतिम समय चल रहा है, तब आपको हर एक टाइप से यहां पर मिल रहा है, हर एक टाइप से कमी एवं वृद्धि का ही अलग अलग वैरायटी का सवाल, ठीक है। अब सवाल यह है मेरा भाई कि ये मेरा रीता है और दूसरा का क्या है, गीता है। अब रीता और गीता की आय क्रमशः 1600, इसका आय कितना है 1600 और इसका आय 2400। चाहे तो हम इसका रेशियो भी निकाल सकते हैं, जीरो से जीरो काट देंगे, चार चार सोलह, चार छह चौबीस, दो दुगने चार, दो तिया छह। चलिए भाई काट के खत्म कर दिए, यानी कि रीता दो रुपए कमाती है और ये तीन रुपए कमाती है, ठीक है। अब क्या पूछ रहे देखिए, गीता तो गीता की आय, मतलब गीता की आय, इसकी गीता की आय रीता की आय से कितने परसेंट अधिक है? ये जो गीता है ना, ये गीता, गीता की जो आय है वो रीता से तो अधिक है, ये दो कमाती है, ये तीन कमाती है, तो कितना अधिक है वो पूछ रहा है प्रतिशत में। तो गीता की आय अधिक है किससे, रीता से। कितने अधिक है, एक अधिक है। और किससे अधिक है मेरे भाई, जिससे अधिक है। गीता की जो आय है वो रीता की आय से कितने अधिक है, तो ये इससे एक रुपए ज्यादा कमाती है, किससे, दो से, तो नीचे दो रहेगा। इसको प्रतिशत में बदल दिया जाए तो हंड्रेड परसेंट से गुना, मतलब एक बटे टू का मतलब फिफ्टी परसेंट होता है मेरा भाई, शुरू शुरू से बता के आ रहे हैं। तो डी नंबर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। कितने व्यक्ति को ये बात समझ में आ गया ये बताइए, कितने व्यक्ति को ये बात समझ में आ गया, ठीक है। तो उम्मीद करें ये सवाल आप अभी तक यहाँ पर समझ पाए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगले सवाल की बात करते हैं। अगला सवाल ये है आपके सामने, और अगला सवाल भी बहुत आसान है। अगला सवाल ये है कि टीना एक बैंक में अड़तालीस हजार रुपए डालती है और वो इसे छह वर्ष बाद निकालती है। अब इसका मूल्य हो गया अड़तालीस हजार से मतलब साठ हजार रुपए हो गया, प्रतिशत वृद्धि बताइए। मतलब पहले अड़तालीस हजार था और छह महीने के बाद वो निकाल रही है। ये नहीं पूछ रहा कि क्या है नहीं है, Percentage इंक्रीज पूछ रहा है।
तो अड़तालीस हजार डाला था, अब साठ हजार हो गया। अब प्रतिशत कितना इंक्रीज हुआ ये आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में। हम चाहते हैं कि इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ताकि हमें पता लग जाएगा कि भाई आपने कुछ मतलब सवाल कर लिए हैं, ठीक है। और सवाल कहाँ के सवाल है, यहाँ पर टैगलाइन आप देख सकते हैं, SSC gd इकतीस, इकतीस जनवरी 2023, शिफ्ट नंबर 2। अगले सवाल की ओर जिक्र करेंगे। देखिए तूफान के कारण क्या कहता है कि एक तूफान में एक बगीचे में 300 पेड़ में 243 पेड़ खड़े रह गए तो पेड़ की संख्या प्रतिशत कमी कितना है। मतलब एक बात बताइए, एक मतलब 300 पेड़ है टोटल एक बगीचा में, 300 पेड़ टोटल है, जिसमें से 243 पेड़ का क्या हुआ, 243 पेड़ का क्या हुआ, 243 पेड़ खड़े रह गए, यानी कि 300 पेड़ था और 243 खड़े रह गया, तो बर्बाद कितना हुआ, पेड़ों की संख्या में प्रतिशत कमी, यानी कि इसमें से कितना बर्बाद हो गया। तो इससे घटा करके देखेंगे आप कितना बर्बाद हुआ, इसका Percentage निकाल देंगे। इससे आसान सवाल कहीं हो सकता, आप बताइए, इससे आसान सवाल भाई, लेकिन समझने की हेर फेर रहता है। ये इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। ये जो सवाल है इसको प्रतिशत में तुल्यता, इसका सवाल का आंसर मैं आपको करा चुका हूं, फिर भी आप कोशिश करें कि इसका आंसर दे दे, ठीक है। ऐसे देख के भी आप पता कर सकते हैं तीन बटा चार सेवेंटी फाइव परसेंट के इक्वल हो। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल क्या कहता है, ये थोड़ी सी अलग टाइप के सवाल है। सवाल ये है कि 630 का 17% बराबर है एक्स का 35% का, तो एक्स का वैल्यू क्या होगा बताना है, ठीक है। तो बिल्कुल आसान से आप बता पाएंगे कुछ इस प्रकार से कि 630 जो लिखा गया 630, 630 का 17% बराबर है किसके, एक्स के 35% के बराबर है। अब आपको शुरू से अभी तक एक ही चीज पढ़ा रहे हैं मेरा भाई कि अगर बराबर के बराबर चीजें Percentage हटाएगा तो नीचे 100 बैठेगा, ठीक है। इसमें भी Percentage हटे नीचे 100 बैठेगा, 100 से 100 तो कटना तय है, तो इसको ना कट के हम डायरेक्ट इतना कर सकते हैं मेरा भाई कि अगर ये Percentage से Percentage हट गया, अब ऐसे क्या करेंगे, अगर मुझे x की वैल्यू चाहिए तो यहां से हम x को रख लेंगे, ठीक है, x को रख लेंगे तो इधर 630 हम रहने देते हैं, इंटू 17 रहने देते हैं, ठीक है। ये जो बराबर के ऊपर है गुना में है तो बराबर की पट्टी आएगा तो भगा में बदल देगा, बस इतना ही कहने की कोशिश कर रहा हूं। अब इसे काट दीजिए, देखिए 5 से काट देंगे तो 7 बार में जाएगा, 5 से इसको काटेंगे तो पांच एक पांच, तेरह बचेगा, पांच दूनी दस, पांच तो तीस, ठीक है। 7 से इसको काटिए, 7 से मेरा भाई ये कटेगा, सात एक के सात, पांच जाएगा, सात अट्ठे छप्पन कट जाएगा। देखिए सात एक के सात कटे, पांच बचा सात अट्ठे छप्पन, अट्ठारह गुना सत्रह से कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। सत्रह गुना सत्रह बराबर टू एट्टी नाइन होता है, टू एट्टी नाइन और फिर आपका सत्रह हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, मतलब गुना कर देना अठारह गुना सत्रह अगर आप करेंगे इस प्रकार से तो सत्रह गुना सत्रह बराबर टू एट्टी नाइन और फिर और एक सत्रह जोड़ दीजिए तो नौ सात सोलह के छह हाथ में एक, नौ दस के शून्य हाथ में एक, दो और एक तीन, ये तीन सौ छह आपका करेक्ट उत्तर बन गया, ठीक है। कितने व्यक्ति को ये बात समझ में आ गया? गुना हमने कुछ अलग प्रकार नहीं करा, सबसे पहले हमने क्या करा कि सत्रह को यहाँ से सत्रह से गुना कर दिया प्लस सत्रह कर दिया, क्यों? क्योंकि सत्रह सत्रह गुना टू एट्टी नाइन हो जाएगा, सत्रह का पढ़ा सत्रह बार पढ़ेंगे टू एट्टी नाइन, और फिर सत्रह का पढ़ा एक बार पढ़ना तो सत्रह, तो टू एट्टी नाइन में सत्रह जोड़ देंगे तो तीन सौ छह आपका करेक्ट उत्तर बन जाएगा, ये आपका करेक्ट उत्तर। उम्मीद करें समझ गए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल ये है कि एक पेंटिंग का मूल्य इतना है और इतना से बढ़कर इतना हो गया तो पेंटिंग में मूल्य प्रतिशत वृद्धि। भाई ये सवाल आपके लिए है, आपको खुद प्रैक्टिस करना है, इसका आंसर हम नहीं बता पाएंगे आपको क्योंकि ये सवाल आपके लिए है, आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल ये, देखिए अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल ये है कि सर्दियों के दिन में दिन के समय में औसत तापमान 34 डिग्री सेल्सियस होता है, रात में तापमान 8 डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है, तो प्रतिशत कमी बताइए। भाई देखिए 34 था, जब भी था 34 था और फिर रात में ये हो गया, तो जितना गिर गया उसका प्रतिशत बताना कि कितना हुआ, जितना से कमी कितने का हुआ है, जितने का हुआ है आपको ध्यान लगाना है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में छापना है, ठीक है। आगे देखिए, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल यह है कि सौ मी-, 100 सेंटीमीटर लंबे बोर्ड को 86 मीटर तक काट, काटा जाता है तो कितने परसेंट हटा दिया गया मेरा भाई, ठीक है। अगर 100 है, 100 मीटर का बोर्ड है, ठीक है, इसमें 86% कट दिया तो हटाया कितना, 100 मीटर का लंबा है, इसमें से यहाँ से यहाँ तक 86 काट दिया तो ये वाला हट गया ना, ये वाला हट गया, तो कितना बचा 86, इसमें 4 90 यानी कि 14 बच रहा है, चौदह बटा एक सौ इंटू हंड्रेड परसेंट, तो परसेंट ये कट जाएगा यानी कि चौदह परसेंट बच गया, तो चौदह परसेंट आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा ये वाला डी नंबर, ठीक है। किसी बात की समस्या। अगले सवाल देखिए, अगला सवाल ये है कि एक व्यक्ति क्या कह रहा है, एक व्यक्ति कुछ इस प्रकार से कहना चाह रहा है कि एक व्यक्ति सख्त आहार का पालन करता है और वो एक महीने में अपना वजन 80 किलोग्राम से 72 किलोग्राम तक कम कर लेता है, व्यक्ति का वजन घटना प्रतिशत। ये सवाल आपके लिए है, एकदम छोटा बच्चा वाला सवाल है, इसका सवाल का आंसर आप बना सकते हैं, ठीक है। अगले सवाल में क्या है भाई, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल ये सवाल है, इसको समझते हैं। देखिए अगला सवाल क्या कहता है, इससे पहले कि आप ये चीज समझे, सवाल ये है मेरा भाई कि एक परीक्षा में प्रत्येक 100 अंक के 3 विषय हैं, ठीक है। एक छात्र पहले विषय में 75%, दूसरे विषय में छियासी, अ, छियासी परसेंट अंक प्राप्त करते हैं, उसने कुल मिलाकर अड़सठ पर, अड़सठ अंक हासिल किए, तो तीसरे विषय में उसके अंकों का प्रतिशत कितना होगा, तीसरे विषय में उसने उन्हें कितना अंक लाना होगा, ठीक है। बात समझते हैं, मान लेते हैं कि 3 विषय है, एक विषय, दो विषय और एक तीन विषय, तीनों का फुल मार्क्स 100 करके है, 100, इसमें भी 100, इसमें 100। पहला जो सब्जेक्ट है, बच्चे ने पहले सब्जेक्ट में कितना लाया, 75%, इसमें इन्होंने 75% मार्क्स हासिल किया, इन्होंने इसमें 86% मार्क्स हासिल किया। अगर ओवरऑल देखा जाए तो सवाल ये कहना चाह रहा है, सवाल ये कहना चाह रहा है कि भाई देखो यार, उसने कुल मिलाकर 68 अंक प्राप्त किए हैं, प्राप्त मतलब हासिल किए, कुल मिलाकर 68 अंक प्राप्त किए। तो कुल मिलाकर 68 अंक का मतलब अगर 3 सब्जेक्ट का बच्चे ने प-, परीक्षा दिया है तो 3 सब्जेक्ट में टोटल अंक कितना हो गया, तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ का 68 अंक उन्होंने प्राप्त करा है, 68 अंक उन्होंने प्राप्त किया है, 68%। तो प्रतिशत हटेगा तो नीचे 100 तो बैठना तय है, परसेंट यहाँ हट जाएगा, हटेगा बिल्कुल, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, ये कितना हो जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस के चार, हाथ में रह गया दो, तीन दुगने छह, तीन दुगने छह और कहाँ गया भाई, तीन, तीन अट्ठे चौबीस के चार हाथ में दो, तीन छह अठारह और दो बीस, यानी कि टोटल जो अंक है उन्होंने 224 प्राप्त किया है टोटल। अब ये चीज मैंने आपको क्यों समझाने की कोशिश किया, सबसे पहले हम, मैंने आपको ये चीज बोला कि इसका आंसर आप कैसे निकाल सकते हैं। दोनों सब्जेक्ट का डाटा आपको पता है, 100 का पचहत्तर परसेंट यानी कि 100 का 75% मतलब 100, मतलब 100 में से 75 अंक लाया है।
100 का 75 परसेंट का मतलब क्या होता है? ये ही होता है, जितना परसेंट बोलेगा पचहत्तर अंक 100 का छियासी परसेंट यानी कि छियासी अंक। पहले सब्जेक्ट में इन्होंने पचहत्तर अंक लगाया, दूसरे सब्जेक्ट में ये छियासी अंक लाया, ठीक है? और टोटल मिला करके उन्होंने 204 नंबर लाया है, टोटल 204 नंबर। और दो सब्जेक्ट में मिला करके इन्होंने कितना लाया? अगर इसको जोड़ लिया जाए तो इसका निकल जाएगा कि उसे कितना लाना है इतना में, तभी तो वो अड़सठ परसेंट पूरेगा, यानी कि 204 नंबर पूरेगा। बातें समझ में आ रहा है कि नहीं? तीन सब्जेक्ट का परीक्षा दिया, तीनों सब्जेक्ट मिला करके उन्होंने अड़सठ अंक प्राप्त किया, यानी कि तीनों सब्जेक्ट मिला करके उन्होंने 204 नंबर प्राप्त किया है, ठीक है। 204 नंबर तीनों सब्जेक्ट में, दो नंबर में कितने, दो सब्जेक्ट में कितने नंबर हो रहे हैं? अगर इसको जोड़ दिया जाए छियासी यहाँ जोड़ देंगे तो छह पांच ग्यारह के एक, हाथ मेरा एक, सात आठ पंद्रह एक सोलह, एक सौ इकसठ अंक। दोनों, दो सब्जेक्ट मिला करके उन्होंने एक सौ इकसठ अंक प्राप्त किया। कितने में से? 204 में से। तो 204 में से अगर 161 को घटा दिया जाए तो यहाँ पर तीन बचेगा, यहाँ पर कितना बचेगा? चार, यानी कि तैतालीस, यानी कि तैतालीस नंबर चाहिए उनको, तैतालीस नंबर, तैतालीस नंबर और चाहिए। थर्ड सब्जेक्ट में कितना नंबर चाहिए? तैतालीस नंबर, यानी कि और वो तीसरे विषय में उसके अंकों का प्रतिशत कितना होगा? तैतालीस परसेंट। तैतालीस नंबर यानी कि एक सौ का तैतालीस परसेंट कितना होगा? तैतालीस परसेंट ही होगा भाई। तैतालीस प्रतिशत हटेगा तो सौ हट जाएगा, सौ बैठेगा ये तैतालीस, यानी कि अंतिम विषय में तैतालीस परसेंट नंबर चाहिए उनको। एक सौ का जितना परसेंट बोलता है उतना ही होता है। एक सौ का तीन परसेंट का मतलब क्या है? तीन प्रतिशत, मतलब एक सौ कोई भी चीज अपने आप में हंड्रेड परसेंट, एक का एक परसेंट एक होगा, दो सौ का मतलब एक सौ का पांच परसेंट पांच होता है। उसी प्रकार से एक सौ में से तैतालीस यानी कि तैतालीस परसेंट हो गया। ये क्वेश्चन कितने आदमी को समझ में आया? सवाल और एक बार डिटेल में बात करते हैं कि तीन सब्जेक्ट है, तीन सब्जेक्ट में पहले सब्जेक्ट में विद्यार्थी ने पचहत्तर अंक हासिल किए, पचहत्तर परसेंट हासिल किया, तो हमने पचहत्तर ही लिख रहा। दूसरे में छियासी परसेंट हासिल किया। सवाल में ये दे रहा कि बेटा देखो यार, तीनों मिला करके उन्होंने अड़सठ अंक प्राप्त किया है, अच्छा खासा मार्क्स लाया, 204 नंबर लाया है 200 300 में से, क्योंकि टोटल मेरा यहाँ पर 300 मार्क्स है टोटल, ठीक है। तो दो सब्जेक्ट का मान हमें पता है, दो सब्जेक्ट को मिला करके हो रहा है एक सौ इकसठ अंक, तीनों मिला करके हो रहे हैं 204 नंबर, तो ये तीनों का मिला करके दो का घटा देंगे तो अगला में एक अंक में मतलब लास्ट सब्जेक्ट का कोई भी सब्जेक्ट रहा होगा जिसमें उसका कम मार्क्स रहा, तैंतालीस नंबर रहा, तो तैंतालीस नंबर यानी कि तैंतालीस परसेंट उसको थर्ड सब्जेक्ट में लाना है। बात हो गया। अगला सवाल इसी से रिलेटेड हो सकता है, देखिए ये ऑप्शन है इसका, ठीक है, ध्यान में रखेंगे आप, ये चीजें इसका ऑप्शन है भाई, कैसे, चलिए भाई अगला सवाल देखिए, अगला सवाल उसी से रिलेटेड है, आपको मजा भी आ जाएगा। देखिए सवाल यह है कि एक परीक्षा में एक विद्यार्थी ने पहले पेपर का पहले पहले पेपर में कुल 200 अंक में से 40 परसेंट अंक प्राप्त किया। मतलब पहला पेपर, पेपर वन जो है उसमें टोटल नंबर कितना है, 200 अंक है टोटल, टोटल नंबर 200, इसमें से इन्होंने 40 परसेंट अंक प्राप्त किया, तो 200 का 40 परसेंट कितना होता मेरा भाई, 80 नंबर होगा, ठीक है, आगे बात कर देंगे, अभी चिंता मत कीजिए। यदि विद्यार्थी को कुल मिलाकर 60 परसेंट अंक प्राप्त करने हैं तो उसे दूसरे पेपर में 200 में से कितना प्रतिशत अंक प्राप्त करना चाहिए, यानी कि दूसरा पेपर में ऐसा कितना अंक, दूसरा पेपर भी 200 नंबर का होगा, ठीक है, इसमें ऐसा कितना अंक प्राप्त करेगा, ठीक है, कि अगर वो 60 परसेंट मार्क्स लाना चाहता है। तो एक बात समझिए, एक बात यहाँ पर हम समझने वाली बात यह है मेरा भाई कि 200 का 40 परसेंट, यानी कि 200 का अगर 40 परसेंट निकाल दिया जाए तो वो कितना नंबर लेके आया? अभी दो ज़ीरो से 80 नंबर, यानी कि 200 का 40 नंबर एक सब्जेक्ट में उन्होंने 80 नंबर लेकर आ गया है 100 मतलब 80 नंबर लेकर आ गया है, ठीक है, समझ गए इतनी इस बात हम समझ गए। अब सवाल यह कह रहा कि विद्यार्थी ने, यदि विद्यार्थी कुल मिलाकर 60 परसेंट अंक हासिल किया 60 परसेंट अंक हासिल किया कुल मिलाकर, यानी कि दोनों सब्जेक्ट में मिला करके उन्होंने कितना अंक हासिल किया 60 परसेंट, तो दोनों सब्जेक्ट का अगर कुल अंक कर दिया जाए तो 200 200 400, तो 400 नंबर का अगर 60 परसेंट निकाल दिया जाए तो बटा 100 होगा कि नहीं होगा? दो ज़ीरो से छह चौके चौबीस, यानी कि टोटल 240 मार्क्स होते हैं, 240 मार्क्स टोटल होते हैं, टोटल 240 मार्क्स। 240 मार्क्स में से उन्होंने पहले पहले में कितना 80 मार्क्स लाया, तो पहले सब्जेक्ट में 80 मार्क्स अगर घटा दिया जाए तो जीरो चौदह में छह एक, एक सौ साठ नंबर, एक सौ साठ नंबर उन्हें चाहिए, 160 नंबर उन्हें चाहिए, 160 नंबर चाहिए दूसरे सब्जेक्ट में, दूसरे सब्जेक्ट में 160 नंबर चाहिए, तो प्रतिशत अंक प्राप्त करने में कितने चाहिए 200 में से, तो उसे दूसरे पेपर में 200 में से 160 प्रति एक 200 में से कितने प्रतिशत अंक प्राप्त करना होगा? 200 में से उन्होंने 160 अंक प्राप्त किया, कितना प्राप्त किया 160, कितने में से 200 में से, इसको प्रतिशत में बदलेंगे तो 100 परसेंट से गुना करना पड़ेगा, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कर देगा, दो अट्ठे सोलह, यानी कि 80 परसेंट अंक प्राप्त करना होगा। कितना 80 परसेंट। ये बात कितने आदमी को समझिए, ये नंबर आपका करेक्ट उत्तर होगा यहाँ से, ठीक है, ठीक है भाई, ये नंबर करेक्ट उत्तर होगा, ये वाला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ये बात कितने आदमी को समझ में आया, एक बार हाँ या ना में बताएँगे। सवाल ये कहना चाह रहा कि कोई 200 नंबर का दो पेपर है, ठीक है, पहला पेपर में उन्होंने क्या करा कि 80 परसेंट फोर्टी परसेंट मार्क्स लाया, ठीक है, और दोनों सब्जेक्ट मिला करके उन्होंने कुल मार्क्स 60 परसेंट मार्क्स लाना चाह रहा है, 60 परसेंट मार्क्स लाना चाह रहा, तो हमने क्या किया कि 400 का 60 परसेंट निकाल करके टोटल अंक 200 240, यानी कि टोटल अंक कितना हो गया, तब 240 अंक टोटल हो गया, यानी कि उन्हें 240 नंबर टोटल लाना है, लेकिन पहला पेपर में उन्होंने मात्र 80 नंबर लाया है, तो अगला में, अगला पेपर में ऐसा कितना नंबर चाहिए होगा, तो ये घटा देंगे तो 160 नंबर चाहिए, यानी कि अगला पेपर ये जो 200 नंबर है इसमें से 160 नंबर उसको चाहिए, तभी वो 60 परसेंट पूरेगा। तो वो प्रतिशत में कितना होगा 160, 160 नंबर है, 200 का 160 प्रतिशत कितना हो गया, तो बटे 200, 160 का 200 दो जीरो कट जाएगा, दो अट्ठे सोलह, यानी कि 80 परसेंट आपका करेक्ट उत्तर बन जाएगा। ठीक है, उम्मीद कर समझ गए होंगे, ये दूसरा सवाल है। ठीक है, अगला देखिए, अगला सवाल और ज्यादा आसान और कुछ अलग प्रकार से देखेंगे। सवाल ये कहना चाह रहा, सवाल ये है कि यदि y का x परसेंट, y का x परसेंट नब्बे के दो बटे तीन के समान है, तो x y का मान क्या होगा ये बताना है। ठीक है, तो सवाल चाह रहा कि y का किसका, यहां पर लेके आते हैं इसको, y का यानी कि y into x percent x बटा सौ बराबर है किसके, नब्बे के दो बटे तीन के बराबर है, समान है, हम काट सकते हैं बिल्कुल। तीन से इसको काटेंगे तो तीन तिया नब्बे यानी कि तीस। तो y इंटू एक्स अगर करेंगे मेरा भाई तो तीस दुगने साठ, ये जो नीचे है बराबर के ऊपर ही जाएगा, हम लेकर ही जाना है, तो कितना हो गया, छह हजार हो गया। हमें x और y का ही वैल्यू चाहिए, यही चाहिए, x इंटू वाई यानी कि बीच में गुना है, तो कितना नंबर हो गया, छह हजार आपका करेक्ट उत्तर। बी नंबर जो ये आंसर आप देख पा रहे हैं यही आपका राइट उत्तर हो जाएगा। कितने व्यक्ति को ये बात समझ में आ रहा है कृपया क्लियर करेंगे, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल यह है कि एक अनाज का भंडार है, एक अनाज का भंडार, इसको समझ लेते हैं थोड़ी देर में, कोई दिक्कत नहीं है, आसान सा सवाल। देखिए सवाल है कि अनाज का भंडार में से, एक अनाज का भंडार में से एक बटे आठ भाग सड़ा हुआ है, एक बटे आठ भाग सड़ा हुआ है, एक बटे आठ भाग सड़ा हुआ है। इसका मतलब क्या है कि नीचे वाला जो रहता है, यानी कि ये टोटल आठ भाग जो है, ये आठ भाग टोटल अनाज है, ठीक है, सड़ा हुआ। एक बटा आठ भाग मतलब आठ में से एक भाग मेरा सड़ा हुआ है, इसमें से एक भाग सड़ा हुआ है, एक भाग क्या है, एक भाग सड़ा हुआ है। तो अभी आगे अगर आप पढ़ना चाहें सड़ा हुआ है, तो भंडार में अनाज का प्रतिशत कितना है जो सड़ा हुआ नहीं है। अब एक बात बताइए, अगर आठ रोटी आपके पास है, मान लेते कि आठ रोटी आपके पास है, उसमें से एक रोटी खराब है, तो कितने रोटी अच्छे हैं, कितने रोटी अच्छे हैं, तो आठ में से घटा देंगे तो यानी कि सात रोटी अच्छे हैं, सात रोटी अच्छे हैं। तो ही पूछ रहा है जो सड़ा वो भंडार में अनाज का प्रतिशत कितना है, अनाज का प्रतिशत कितना है जो अच्छा है, जो सड़ा हुआ नहीं है, सड़ा हुआ नहीं है मतलब जो रोटी अच्छा है, तो अच्छा रोटी कितना है सात, कितने में से टोटल कितना है आठ में से, प्रतिशत में बोलना हंड्रेड परसेंट से गुना करना पड़ेगा, सात सौ बटे आठ, इससे इसको भागा करेंगे आठ आठ चौसठ, जो पहले आठ दिख रहा मेरा भाई, ये इसको जिंदगी में पूरा कभी काट नहीं पाएगा, पॉइंट लाना ही है, ये आपका राइट उत्तर, क्योंकि आठ आठ चौसठ पहली बार में आठ नाम बहत्तर ज्यादा होगा, आठ आठ चौसठ आठ पहले दिख गया भाई, आगे और सॉल्व करने की जरूरी नहीं, ठीक है। उम्मीद करें समझ गए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल ये है, अगला सवाल को अगर देखा जाए तो ये है भाई, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल कुछ इस प्रकार से है भाई कि कह रहा है कि एक भिन्न के अंश में 25% की कमी की जाती है और हर में 25% की वृद्धि की जाती है, तो नया भिन्न मूल भिन्न से कितने परसेंट कम है, नया भिन्न मूल भिन्न से कितने परसेंट कम है। कह रहा है कि हर में, किसमें, अंश में, पहले तो अंश में, यानी कि अंश यहां पर लिख सकते हैं हम, ऐसे लिखेंगे अंश में 25% की कमी की गई, 25% का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है मेरा भाई, एक बटे चार, यानी कि ओरिजिनल वैल्यू चार था, उसमें एक की कमी यानी कि तीन हो गया। और हर में क्या कर रहा है, हर में 25% का इंक्रीज कर रहा है, यानी कि चार से पांच है। पहला भिन्न क्या है मेरा भाई, पहला भिन्न ये हो जाएगा, यानी कि पहला भिन्न चार बटा चार हो जाएगा पहला भिन्न, तो पहला भिन्न कट के वन हो गया अनुपात। दूसरे का भिन्न कितना है, तीन बटे पांच है, तीन बटे पांच है मेरा भाई, ठीक है।
तो ये जो अनुपात में है, अनुपात में आपको पता होना चाहिए कि ये इसके पास आ जाएगा, यानी कि पांच अनुपात तीन हो जाएगा टोटल में, ठीक है। तो पांच से क्या हो गया, पांच से तीन हो गया, यानी कि कमी हुआ कितने का, दो का, कहां से, पांच से, तो बटे पांच इंटू हंड्रेड परसेंट जब निकालेंगे इसका तो पांच से इसको काट देंगे तो बीस बार में बीस दूनी कितना हो गया, चालीस परसेंट की कमी हो जाएगा, आपका करेक्ट उत्तर सी हो जाएगा। कितने व्यक्ति को यह बात समझ में आ गया? हंस में पच्चीस परसेंट की कमी की गई तो चार से तीन हो गया, हर में चार पच्चीस परसेंट की चार से पांच हो गया, तो पहला भिन्न तो ये हो गया चार बटा चार यानी कि एक हो गया, दूसरा भिन्न तीन बटा पांच है, ठीक है, तीन बटा पांच है। अब अनुपात का मतलब क्या होता है, अनुपात का मतलब क्या होता है भाई, अनुपात का मतलब बट्टा होता है, यानी कि एक बटा तीन बटे पांच, तीन बटे पांच। आपको एक चीज पता होना चाहिए क्या, जब भी इस प्रकार से रहता है ए बाई बी और सी बाई डी, इस प्रकार से ये मेरा मेन लाइन है, तो बाहर बाहर वाला गुना जो होता है अंदर अंदर वाला गुना, यानी कि ए इंटू डी बटे यहाँ पर बी इंटू सी, इस प्रकार से गुना होगा। तो इससे गुना हो जाएगा मेरा भाई, ये इससे गुना हो जाएगा तो पांच बटा तीन हो जाएगा, यानी कि पांच बटा तीन, यानी कि पांच से तीन हो गया। तो यही ने पूछ रहा है कि नया भिन्न, नया भिन्न मूल भिन्न से कितने परसेंट कम है, तो ये नया भिन्न मेरा पांच है, मूल भिन्न कितना, मतलब नया पांच आ रहा, मूल कितना तीन था, कितना कम है, दो की कमी, कहां से, पांच से इंटू हंड्रेड परसेंट। और जब इसको आप डिवाइड करेंगे तो ये पांच से चल जाएगा बीस बार में, बीस दूनी कितना हो जाएगा, चालीस परसेंट की कमी, आपका आंसर सी नंबर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। ठीक है भाई, उम्मीद करें यहाँ तक समझ गए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल ये है, बहुत आसान सा सवाल है, यहाँ पर एक सवाल बहुत बेहतरीन सीरीज कंसेप्ट से बन जाएगा। ठीक है, देखिए कैसे बना देंगे। कहता है कि सत्रह सौ पचास के बीस परसेंट के दस परसेंट का मान क्या होगा। तो कोई संख्या है सत्रह सौ पचास है, ठीक है, इसका बीस परसेंट, इसका बीस परसेंट, परसेंट मतलब नीचे सौ, बीस परसेंट, इसी का फिर दस परसेंट, दस परसेंट का मतलब बच्चे में सौ का मान कितना होगा। इसको कट छट कर लीजिए, आंसर आ जाएगा। देखिए एक जीरो, दो जीरो और तीन जीरो, एक जीरो, दो जीरो और एक तीन जीरो, ठीक है, ये कट गया, दो से ये कट जाएगा पांच बार में, दो पंजे पांच से इसको काटेंगे तो पांच दुगने दस, पांच तिया पंद्रह और दो बचेगा, पांच पचे पच्चीस, यानी कि पैंतीस आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। तो पैंतीस यहाँ पर आपका करेक्ट उत्तर डी नंबर। बताइए यहां तक आपको किसी बात की समस्या तकलीफ नहीं होना चाहिए। उम्मीद करें यहां तक कि आप सभी सवाल कर लिए होंगे। अब हम लोग एक अगले टाइप की ओर बढ़ते हैं, चलिए देखते हैं। अब हम लोग पॉपुलेशन के बेस्ड ऊपर सवाल करेंगे, ठीक है, पॉपुलेशन बेस्ड ऊपर सवाल बहुत आसान सी बात होती है, कोई बड़ी बात नहीं होती, एक एक करके सभी चीजों को सिखा देंगे आपको, टेंशन मत लीजिए। आ जाइए भाई शुरू करते हैं, ठीक है। अब आ गए भाई पॉपुलेशन बेस्ड क्वेश्चन। पॉपुलेशन ये कि जनसंख्या, जनसंख्या में किस टाइप से सवाल पूछे जाएंगे भाई, जनसंख्या में वही पूछेगा, कमी और वृद्धि का ही सवाल में पूछेगा, इसीलिए इसके बाद हम Percentage को सीख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद इलेक्शन को भी सीखेंगे और भी नए नए टाइप के सक्सेसिव के सवाल, मतलब बहुत सवाल पूछे गए हैं, तो एक सौ पचास साठ सवाल कराएंगे आपको, ठीक है, चिंता मत कीजिए। एक शहर में भालुओं की संख्या में संख्या हर साल तीन परसेंट की दर से बढ़ रही है। यदि शहर में भालुओं की वर्तमान जनसंख्या इक्कीस हजार दो सौ अट्ठारह है तो दो वर्ष पूर्व भालुओं की जनसंख्या कितनी थी? ठीक है, दो वर्ष पहले भालुओं की जनसंख्या कितनी थी? आपको पता है कि दो वर्ष पहले भालुओं की जनसंख्या कितनी थी? नहीं पता तो उसको एक्स मान लेंगे, एक्स मान लेंगे, ठीक है। दो वर्ष पहले मान लेते कि एक्स था।
और तीन परसेंट की दर से हर साल बढ़ रही है। तो तीन परसेंट बढ़ना का मतलब क्या है? एक सौ तीन, सौ में से एक सौ तीन हो रहा है बटा सौ, और फिर बढ़ रहा है तो एक सौ तीन बटा सौ, ठीक है, बढ़ रहा है। और बराबर वर्तमान में कितना है अभी? तो इक्कीस हजार दो सौ अट्ठारह, तो इक्कीस हजार दो सौ अट्ठारह वर्तमान में ये है डाटा, ठीक है। यदि शहर में भालुओं की वर्तमान जनसंख्या ये है तो दो वर्ष पूर्व भालुओं की जनसंख्या कितनी थी? यानी दो वर्ष का बात, यानी कि दो वर्ष पूर्व मान लेते कि एक्स था, तो दो वर्ष में इतना बढ़ा तो वर्तमान में इतना, तो दो वर्ष में एक्स का वैल्यू चाहिए यहाँ से, तो एक्स का वैल्यू जैसे ही निकालेंगे तो देखिए दो हजार कितना है भाई, इक्कीस हजार दो सौ अठारह डायरेक्ट देखिए ना, इक्कीस हजार दो सौ अठारह, ये जो दो नीचे एक सौ एक सौ देख रहे हैं, ये दोनों ऊपर बराबर के ऊपर जाएगा तो ऊपर में चढ़ जाएगा, ठीक है, गुना एक सौ और ये भी एक सौ, और नीचे क्या होगा एक सौ तीन इंटू एक सौ तीन इंटू एक सौ तीन यहाँ नीचे आ जाएगा। बस इसको सॉल्व कर लेंगे तो आंसर हमारे सामने हाजिर हो जाएगा। कैसे काटे भाई, देखिए अब इसको इससे भगा करने की कोशिश करते हैं। 103 को जब आप भगा करेंगे कितने से मेरा भाई, इक्कीस दो सौ अट्ठारह से भगा करेंगे, इक्कीस दो सौ अट्ठारह से जब भगा करेंगे तो कर दीजिए, ये 200 बार में जाएगा तो 200 बार में कितना होगा, इक्कीस दुगने दो सौ छह, इक्कीस दुगने कितना हो जाएगा दो सौ, दो सौ छह, इक्कीस या ज्यादा हो जाएगा तो यहाँ पर कितना बचेगा, छह बचेगा, बारह में छह, और यहाँ पर इससे एक उधार चल गया ना तो यहाँ कुछ नहीं तो जीरो जीरो और छह सौ आठ, एक मेरा उतर गया, तो अब ये इससे तो छोटा हो गया मेरा भाई, 103 से ही छोटा तो कटेगा नहीं, तो ये आठ, आठ यहाँ पर लाना होगा। जैसे ही हम आठ लाएंगे एक बार में जब दो डिजिट उतारते हैं तो बीच में एक जीरो, ठीक है। अब इससे इसको घटाएंगे तो ये कितना बार में कर देगा, देखिए एक, एक सौ गुना छह बराबर छह सौ होता है और तीन गुना छह बराबर अठारह, यानी कि यहाँ पर छह बार में काट देगा, यानी कि छह सौ अठारह हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा, ये पूरा कट जाएगा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये इससे काट देगा दो सौ छह बार में, कितना दो सौ छह बार में, इससे इसको काट देगा दो बार में, तो कितना आंसर हो गया, दो गुना एक सौ गुना एक सौ, यानी कि दो, एक सौ के बाद में एक दो तीन चार जीरो, कितना हो गया, दो के बाद चार जीरो जो हाँ दिख रहे हैं वो आपका करेक्ट उत्तर आपके सामने ये वाला आंसर राइट हो जाएगा, ठीक है, दो के बाद चार जीरो। उम्मीद करें ये सवाल आप समझ पाए होंगे, कोई बहुत बड़ा तोप चीज नहीं है। एक शहर में भालुओं की जनसंख्या हर साल तीन परसेंट की दर से बढ़ रही है। यदि शहर में भालुओं की वर्तमान जनसंख्या इतना है, अभी फिलहाल इतना है, तो दो वर्ष पूर्व भालुओं की जनसंख्या कितनी थी, दो वर्ष पहले कितना था, तो दो वर्ष पहले कितना था हमें क्या पता यार, नहीं पता, तो उसको एक्स मान लीजिए। मान लेते कि पहला साल तीन परसेंट से बढ़ा तो एक सौ तीन बटा एक सौ हुआ, दूसरा साल इतना बढ़ा, तो हम प्रेजेंट टाइम में जी रहे हैं, तो प्रेजेंट टाइम में कितना है, इतना है। अब एक्स का मान चाहिए तो नीचे वाला दोनों ऊपर जाएगा और ऊपर वाला नीचे आ जाएगा, बस बेसिक सा कैलकुलेशन है भाई, और कोई बात नहीं है, ठीक है। उम्मीद करें समझ गए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल कहता है एक शहर की जनसंख्या, एक शहर की वर्तमान जनसंख्या बारह हजार, माफ कीजिए एक लाख पच्चीस हजार है, ठीक है, एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख एक दो तीन, एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख पच्चीस हजार है। यदि जनसंख्या दो परसेंट प्रति वर्ष की दर से बढ़ती है तो तीन वर्ष बाद शहर की जनसंख्या क्या होगी? बातों को समझने की कोशिश कीजिए। एक शहर की जनसंख्या मान लेते अभी, अभी कितना है, मान लेते इतना है, ठीक है, तो एक साल में अगर एक साल में दो परसेंट बढ़ रहा है तो तीन साल के बाद जनसंख्या कितना होगा, यही चाहिए। तो देखिए बारह, यहां पर देखिए एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख पच्चीस हजार अभी का फिलहाल जनसंख्या है, हर साल दो परसेंट की दर से बढ़ रहा है, तो तीन साल तक दो परसेंट की दर से बढ़ रहा है, तो तीन साल बाद पूछ रहा है, तो दो परसेंट का मतलब क्या है कि एक सौ में से एक सौ दो, ये टोटल मेरा कितना हंड्रेड परसेंट का मान है, ये हंड्रेड परसेंट, इसमें दो परसेंट बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा एक सौ दो, परसेंट हटेगा तो नीचे सौ, एक साल के लिए, दूसरा साल के लिए बटा यही सिस्टम करेंगे, तीसरा साल के लिए सेम चीज कर रहा है, इसी को कहते हैं हम लोग सीरीज मेथड भाई, सबसे आसान वाली काम, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर देंगे, आंसर आपके सामने हो जाएगा। देखिए एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, एक जीरो दो जीरो एक जीरो तीन जीरो कट गया, दो से सबको निपटा दिया भाई, या पांच से जिसके काटेंगे, पांच जीरो दस, पांच बजे पच्चीस, पांच से ये दो बार में चला गया, दो से इसको काटेंगे इक्यावन बार में गया, ठीक है। अब देखिए ये पांच से पांच बार में जाएगा, ये पांच से चल जाएगा बीस बार में, कोई दिक्कत। अब पांच से इसको काटेंगे तो कितना बार में जाएगा, पांच से चल जाएगा चार बार में, कोई दिक्कत। अब चार से यहाँ पर कौन ऐसा वैल्यू है जो काट देगा, चार दूने आठ, कोई नहीं कट रहा, क्या बात है भाई, क्या बात है। पांच से जब हम इसको काटे तो बीस बार में कैसे काट दिया भाई, गड़बड़ी कर दिया, कहीं कहीं गड़बड़ी नहीं कर सकते, काट देंगे। देखिए भाई दो से इसको काटेंगे, दो दूनी चार, दो से काट देंगे इक्यावन बार में, दो से इसको काट देंगे तो इक्यावन बार में, तो इक्यावन गुना इक्यावन गुना इक्यावन, तीन गो इक्यावन आ गया भाई, तीन गो इक्यावन, तो इक्यावन गुना इक्यावन जब आप करते हैं ना तो आपको क्या वैल्यू मिलता है, एक पांच गुना एक पांच के यहाँ पर पांच हो जाएगा और पांच पचे पच्चीस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एक, पांच पांच दस के शून्य हाथ मेरा एक, पांच एक छह और दो, यहाँ पर एक पांच से गुना कर देंगे फिर इक्यावन से, क्योंकि इक्यावन गुना इक्यावन गुना इक्यावन करना है, जब इक्यावन से गुना करें एक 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 पांच पाँच पांच, पांच एक के पांच, पांच पाँच पच्चीस, ये सिस्टम बन गया। फिर इक्यावन से एक जीरो छह और यहाँ पर दो, फिर पांच से तो गुना कीजिए, पांच एक पांच जीरो पांच चौतीस शून्य हाथ पांच दस तीन तेरह, अब ये बात एक पांच छह दो तीन एक, तेरह छब्बीस इक्यावन, तेरह छब्बीस इक्यावन आपको सी नंबर करेक्ट उत्तर यहाँ पर दिख जाएगा और ये आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। कितने व्यक्ति को ये बात समझ में आ गया, थम्स अप करके बताएंगे, ठीक है। उम्मीद करें समझ गए होंगे। अगला सवाल आपके सामने।